सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का रहने वाला है lecture number fourteen of GK PYQ series part 3। तो तीन चार दिनों के बाद के ब्रेक के बाद हम लोग का सीरीज स्टार्ट हो रहा है, because अभी बीच में थोड़ा सा सैटरडे संडे को तो होता ही नहीं है, बाकी मंडे को यानी कि कल हम लोग का एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी का वन शॉट लेक्चर हुआ था, इसलिए वो कल लेक्चर नहीं हो पाया था। Because अभी वही है कि थोड़ा सा जो एग्ज़ाम नज़दीक होता है उसको मैं थोड़ा सा ज़्यादा प्रायोरिटी दे देता हूँ, ठीक है। जैसे अभी सी एस आई आर का एग्ज़ाम लगा हुआ है तो उसमें एनवायरनमेंट का, वैसे तो आप लोगों के एस एस सी एग्ज़ाम में भी एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के क्वेश्चंस आते हैं जो कि उस पर्टिकुलर वीडियो से पूरी तरह से कवर हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने बोला था कि अगर किसी को एनवायरनमेंट इकोलॉजी करना है तो वहाँ से वो एसएससी के लिए भी आराम से आप कवर कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कोई प्रायोरिटी अभी देने की ज़रूरत नहीं है कि भाई आपके बाकी सब्जेक्ट छूटे हुए हैं अभी ऐसा तो हमारा सीजीएल का एग्ज़ाम लगा नहीं है। मुझे पता है बहुत सारे हम पे सभी स्टूडेंट्स हैं जो एसएससी जेई के भी स्टूडेंट हैं, सीपीओ के भी स्टूडेंट हैं, C H S L, M T S, steno सबके ही है, ठीक है। तो मुझे पता है जेई का एग्ज़ाम तो नज़दीक है, जेई और सीपीओ के, तो उस हिसाब उस पर्सपेक्टिव से आप देख सकते हैं। लेकिन फिर भी इतना भी नज़दीक नहीं है कि भाई अगले ही महीने एग्जाम है तो आपको देखनी है। जब सारी चीज़ें हो जाती हैं तो प्रायोरिटी देना भी चीज़ों को बहुत ज़रूरी होता है कि कौन सी चीज़ में कम इनपुट डाल के ज़्यादा आउटपुट आपको मिलेगा, उस पर भी आपका जो है दिमाग लगना चाहिए कॉन्टीन्यूसली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर। और पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, which of the following statements is or are correct with regarding to the Bathukamma festival. Bathukamma महोत्सव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अब देख सकते हैं ये क्वेश्चन जो है अब रिसेंट में किसी से एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, because recent exam के ही क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेंगे। और यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि बट्टूकम्मा किस स्टेट का फेस्टिवल है ना, उसने चार स्टेटमेंट दे रखे हैं ए बी सी डी करके। अब आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सही है, which of the following is correct. और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप ये पढ़ें कि करेक्ट पूछा है कि not correct पूछा है। कई बार not correct पूछा होता है, जहाँ पे नंबर आने चाहिए तो दे के चले आते हैं, जबकि क्वेश्चन पता था फिर भी। The festival is celebrated in the state of Telangana, बिल्कुल बात सही है। और जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए, ठीक है, जब भी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन आए, आपको क्या करना होता है, आपको ये बेसिक सी चीज़ लग सकती है, लेकिन ये एग्जाम टाइम में हेल्प करती है कि आपको पता है कि ये सही है, पक्का सही है, हटा दो इस, इसको, इसको अब देखना ही नहीं है। इससे आपका बर्डन धीरे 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 जब एक एक ऑप्शन एलिमिनेट करते हो तो कम होता है। ऑप्शन एलिमिनेशन में हेल्प मिलती है, भले आपको हो सकता है एक, एक दो स्टेटमेंट ना आते हो फिर भी, ठीक है। तो मैंने एक स्टेटमेंट एलिमिनेट कर दिया, अब है A B C, A B C D, A और ए सी डी, ठीक है। तो इसमें आप एक चीज़ कॉमन देखिए, सी कॉमन है, यानी कि अगर मुझे नहीं पता है this festival celebrated for nine days mostly during September, फिर भी सही है ये, क्योंकि ये मुझे पक्का पता है कि तेलंगाना का है, और पक्का मुझे पता तेलंगाना का है तो ए तो होगा, तो सेकंड में तो है नहीं, तो सी तो फिर पक्का हुआ, सी पक्का हुआ। देख रहे हैं, मतलब आप में से, मतलब खुद ही बताना, खुद ही सोचना तो खुद से कि आपको पता था कि नाइन डेज़ का फेस्टिवल होता है, सितंबर अक्टूबर ही मनाया जाता है, नहीं, आप में से अगर पता होगा भी तो यही पता होगा आप में से कुछ लोगों को कि भाई तेलंगाना का होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप अगर आप करेंगे तो थोड़ा सा सहूलियत रहेगी आप ही के लिए, ठीक है। बाकी अब हम देखते हैं किसको हमें देखना है, डी, यहाँ पे डी है और यहाँ पे बी, तो डी और बी में देख लेते हैं कौन सा होगा, ये हो सकता है दोनों हो। तो during this festival men will sing songs and dance around the flower bunches. यहाँ पे ऐसा कोई डेटा फैक्ट नहीं, फैक्ट तो यहाँ पे लिखा हुआ था, फैक्ट तो यहाँ पे लिखा हुआ था, वो तो, वो तो सही हो ही गया है, यहाँ पे तो कोई डेटा फैक्ट नहीं है। जिस अब क्योंकि होता ही है कि डेटा फैक्ट के साथ छेड़छाड़ करने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, आसानी होती है एग्जामिनर को, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि डेटा फैक्ट जहाँ पे होता है उसके गलत होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन ये तो हमारा पहले ही सही हो गया सी वाला, ठीक है। Bathukamma means mother goddess came alive, alive आई है, is a colourful floral festival. अब आप एक चीज़ यहाँ पे देखिए, ये बोल रहा है फ्लोरल फेस्टिवल, फ्लोरल का मतलब होता है फूलों का, पुष्प का, यहाँ पे तो वही बोल रहा है फ्लावर बंचेस के अराउंड ये लोग डांस करते हैं, तो यानी कि दोनों एक तरह से कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट, असर्टिव स्टेटमेंट से दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पे अगर फ्लोरल बोलता है, यहाँ पे कुछ और बोलता है, देन हमें डाउट होता, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे ए बी सी डी, यानी चारों ही ऑप्शन सही हैं आपके, चारों स्टेटमेंट सही हैं आपके, ऑप्शन नंबर थर्ड। तेलंगाना की अगर बात करें तो यहाँ के कुछ और फेस्टिवल्स और फोक डांसेस को देख लेते हैं। तब तक आप ये बताइए कमेंट कि ये कब क्रिएट कब हुआ था, ये, ये स्टेट कब क्रिएट हुआ था। तो फेस्टिवल्स की अगर हम बात करें और, तो इसमें हो जाएंगे जैसे बोनालू इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और सम्मक जात्रा, सम्मक जात्रा, ये दो अभी आपको फेस्टिवल्स याद करने हैं। देन टॉकिंग अबाउट यहाँ के जो फोक डांसेज हैं, यानी कि लोक नृत्य कौन कौन से हैं, तो लोक नृत्य जैसे कि यहाँ का लंबाडी हो जाएगा, ठीक है, लंबाडी, और काफ़ी सारे आपको मिलेंगे जो कॉमन होंगे, मतलब कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के साथ कॉमन होंगे, ठीक है। लंबाडी हो गया, डप्पू हो गया आपका, ठीक है, और गुस्साडी हो गया, ठीक है, तो कुछ आपको कॉमन मिलेंगे। तेलंगाना की बात करें, जून टू, सेकेंड जून 2014 को ये क्रिएट हुआ स्टेट, ठीक है, 2014 Telangana. Who among the following was the first chief election commissioner of India? निम्नलिखित में से कौन भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे? अब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, हमने क्या क्या चीज़ पढ़ी है सर? हमने पढ़ा है कि पार्ट, भाग कौन सा है, हमने पढ़ा है कि आर्टिकल अनुच्छेद कौन से हैं, हमने पढ़ा है फर्स्ट, यही पूछा ना, फर्स्ट पूछा, ठीक है, फर्स्ट पूछा है तो फिर करंट कौन है अभी, कॉम्पोजिशन कौन होता है, कॉम्पोजिशन मतलब क्या है और कॉम्पोजिशन कौन डिसाइड करता है, when did it became, when did it became a multi membered body, when it was established, और जब एस्टैब्लिश हुआ था तो हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, तो पार्ट कौन सा है, part number 15 of the Indian constitution, भाग 15 संविधान का है, अनुच्छेद यानी आर्टिकल 324 से लेकर 329, 324 से लेकर 329। करंट अगर हम बात करें तो राजीव कुमार जी हैं, हो सकता है आगे चेंज हो जाए, तो ऐसा आपको बहुत रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। कॉम्पोजिशन की अगर बात करें तो अभी वन प्लस टू का है, यानी एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा और दो अदर इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे। और जब भी कुछ मान लो इनके बीच में डिस्प्यूट हो जाए, मान लो तीनों आपस में लड़ गए, ठीक है, कि भाई समोसा आएगा कि समोसे के साथ चटनी आएगी कि नहीं आएगी, तो फिर ये it will be decided by the It will be decided by the majority, majority से डिसाइड किया जाएगा। यानी मैं ये आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि मेजोरिटी की स्पेलिंग देख रहे हो कितनी अच्छी लिखी है। तो मैं ये आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो मैटर है वो ऐसा नहीं कि चीफ इलेक्शन चीफ हैं, इलेक्शन कमिश्नर चीफ हैं तो इनकी चलेगी कि नहीं समोसे में चटनी डलेगी तो बोल तो डलेगी ना। Matter will be decided with majority. यहाँ पे तीन नंबर है, तीन ऑड नंबर है, यानी दो लोग जो बोलेंगे वो डिसाइड होगा, यानी matter will be decided by the majority अगर कुछ भी हो जाता है तो। मल्टी मेंबर्ड बॉडी ये बना था 1989 में। अब मैं ये कई बार बता चुका हूँ आपको कि क्यों बना था, क्योंकि वोटिंग एज डिक्रीज हुई थी from 21 to 18 through which constitutional amendment, ये कमेंट बताएंगे बिकॉज मल्टीपल टाइम्स में ये आपको बता चुका हूँ। स्टैब्लिश्ड अगर बात करेंगे तो 25 जनवरी 1950 को ये क्रिएट हुआ और इसी दिन हम नेशनल वोटर्स डे मनाते हैं। नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में इस दिन को हम मनाते हैं 25 जनवरी को। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा फर्स्ट थे हमारे Sukumar Sen, option number fourth. Talking about कि हमारे देश के पहले कैग यानी कि कॉन्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक कौन थे, फर्स्ट अटॉर्नी जनरल यानी कि पहले हमारे महान्यायवादी कौन थे, फर्स्ट फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन थे, first chief justice of India कौन थे, first governor of first RBI governor कौन थे। तो फर्स्ट कैग की अगर बात करें तो वी नरहरि राव। अभी इसमें मैं डीप में नहीं जा रहा हूँ, कैग आर्टिकल 148 में है, ठीक है, and chapter number five of part number five है। तो अभी मतलब थोड़ा सा क्योंकि फर्स्ट वाले में घुस गया तो फर्स्ट फर्स्ट वाला ही देख लेते हैं, ठीक है। वी नरहरि राव, ठीक है, वी नरहरि राव, नहीं तो मैं बाद में समराइज कर दूंगा, पहले इस पर फोकस करिए कि पहला कौन था, ठीक है। अभी कौन है, गिरीश चंद्र मुर्मू है, ठीक। फर्स्ट अटॉर्नी जनरल की अगर बात करेंगे तो कौन है, ये है हमारे फर्स्ट की बात हो रही है, एम सी सेतलवाद, एम सी सेतलवाद। और मौजूदा समय में कौन है, आर वेंकट रमणी, ठीक है, R Venkat Ramani. First finance commission के चेयरमैन कौन थे, के सी नियोगी थे, ठीक। और अभी कौन है, अभी सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन क्रिएट हुआ है और अभी कुछ ही दिन पहले अनाउंस हुआ है कि इसके चेयरमैन अरविंद पनगड़िया, जो कि नीति आयोग के पूर्व सीईओ थे, अरविंद पनगड़िया। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फर्स्ट सीजेआई की अगर बात करें, हीरा लाल जय किशन दास कनिया, एच जे कनिया पहले थे, अभी कौन है, डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़। और first RBI governor Osborne Smith थे, लेकिन इंडिया के इंडियन अगर बात करें पहले कौन थे, सी डी देशमुख थे, सी डी देशमुख जी थे। और अभी अगर बात करें, ये आप कमेंट में बताएंगे, एस से नाम उनका स्टार्ट होता है। कैग आर्टिकल 148 इसके एस्टैब्लिशमेंट की बात करता है, chapter number five of part number five of constitution, भाग नंबर 5 में हम सबको पता है यूनियन यानी कि संघ के बारे में दिया हुआ है, पार्ट नंबर 5 में दिया हुआ है कि नहीं, पार्ट नंबर 5 में यूनियन के बारे में दिया हुआ है। लेकिन क्या हमें ये पता है कि उसमें 5 चैप्टर्स हैं, यानी कि जो पार्ट 5 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें टोटल 5 चैप्टर हैं, टोटल 5 चैप्टर्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के।
मैं फिर से समराइज कर देता हूँ, वैसे तो मैं बता चुका हूँ। चैप्टर वन में हमारा क्या है, चैप्टर वन में यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में दिया हुआ है, अनुच्छेद नंबर बावन से अठहत्तर, जिसमें कि president, vice president, prime minister, council of minister, attorney general, यही सब तो आते हैं इन, इन आर्टिकल्स में, ये लोग आ गए। सेकंड 79 से स्टार्ट होगा और 122 तक जाएगा। ये किसकी बात करेगा? पार्लियामेंट, जिसमें कि लोकसभा, राज्यसभा किस तरह से ordinary bill, money bill, financial bill, ये सब बिलों की बात करता है, ठीक है। चैप्टर नंबर थर्ड में अगर बात करेंगे, सिर्फ एक आर्टिकल है 123 and it deals with what? It deals with the temporary law making power given to the president, यानी कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ordinance making power of president, जहां पे राष्ट्रपति कुछ केसेस में, या कुछ वो कौन से केस हैं जब लोकसभा या राज्यसभा या दोनों ही अगर सदन में नहीं है, सेशन नहीं चल रहा है उनका, उस केस में प्रेसिडेंट इस आर्टिकल का यूज़ करके लॉ बना सकता है, कानून बना सकता है। कमेंट में आपको बताना है गवर्नर को भी ये पावर मिली हुई है स्टेट लिस्ट के किसी सब्जेक्ट पे लॉ बनाने का, इस केस में कि अगर वहाँ का विधानमंडल अगर सेशन में नहीं है तो कौन सा आर्टिकल उसको वो पावर देता है। And chapter number four of part number five of constitution talks about what? Supreme Court of India, अनुच्छेद 124 से लेकर 147 के बीच में। And chapter number five talks about the Comptroller and Auditor General, CAG. Alright, talking about Attorney General, article number 76, Finance Commission article number 280, अनुच्छेद नंबर 280, सीजेआई, ये कोई आर्टिकल में मतलब सुप्रीम कोर्ट का मैंने बता दिया, उसी के अंदर सभी लिखे हुए हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें जैसे कि आरबीआई की, तो आरबीआई कब क्रिएट हुआ था ये हमें पता होना चाहिए। ये क्रिएट हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1935 को, 1935 को। 1926 में एक हिल्टन यंग कमीशन बना था, उसके रिकमेंडेशन पर। लिख इसलिए नहीं रहा हूँ बिकॉज पहले हम लोग इसको देख चुके हैं, ठीक है। हिल्टन यंग कमीशन के रिकमेंडेशन पे बना था। बैंक ऑफ बैंक्स बोलते हैं, लेंडर ऑफ लास्ट रिसॉर्ट बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है। और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी छः मेंबर की बनती है, जिसमें कि तीन आरबीआई से, तीन गवर्न-, तीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आते हैं, जो लोग मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स को निर्धारित करते हैं कि उनका कितना क्या रेट होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं अभी और अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following has the highest boiling point? निम्नलिखित में से किसका क्वथनांक उच्चतम है? यानी कि अगर इसको हम हीट करते रहेंगे करते रहेंगे बहुत जल्दी बॉयल नहीं होता, इसको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है अगर इसको आप बॉयल करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे ऑप्शंस में क्या है? ऑप्शंस में alkane, alkene, free carbon dioxide और अल्काइन। तो यानी आंसर एल्केन, एल्कीन, अल्काइन में ही होगा, इतना तो आप थोड़ा सा समझ ही पा रहे होंगे। और ये भी ट्रिक मान लो फिर कुछ भी मान लो कि भाई ऑप्शंस ज़्यादातर सिमिलर ऑप्शंस में ही होता है, मतलब जो सही आंसर होता है वो सिमिलर ऑप्शंस में ही होता है। ये मैंने निट्टो में चीज़ सिखाई थी। तो बाकी अभी आपको टेंशन नहीं लेना निट्टो वगैरह का, आईबी में तो काफ़ी काम आई, आईबी जो का भी जब एग्ज़ाम हुआ था, लेकिन जब हम लोग का सीजीएल मेंस आएगा, ठीक है, तब अभी ऐसा मत सोचा करो कि भाई निट्टो में ऐसा क्या है, ठीक है, मतलब वो हर चीज़ के रिक्वायरमेंट के बेसिस पे है। जब सीजीएल का मेंस आएगा तो हम लोग करेंगे, ठीक है। अभी थोड़ा सा इसको डिस्कस कर लेते हैं, एल्केन, एल्कीन, अल्काइन होते क्या चीज़ें हैं। तो ये सर हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ये तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं, ठीक है। हाइड्रोकार्बन वो होते हैं जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बनते हैं, सिंपल सी बात है। अब इन हाइड्रोकार्बन्स को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, एक को बोल सकते हैं सैचुरेटेड और दूसरे को बोल सकते हैं अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड का मतलब होता है संतृप्त, संतृप्त मतलब तृप्त है, इनको पूरी तृप्ति मिल गई है, समझ रहे हो ना किस तरह की तृप्ति। <laughs> अनसैचुरेटेड की बात करें असंतृप्त, तो सैचुरेटेड में आएंगे एल्केन, कौन आएंगे? एल्केन, ठीक। और अनसैचुरेटेड में आएंगे एल्कीन और एल्काइन, ठीक है, एल्कीन आएगा और एल्काइन आएगा। अच्छा, अंतर क्या होता है भी समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है। इसमें एल्केन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड ही होता है, सिंगल बॉन्ड। एल्कीन में डबल बॉन्ड होगा, एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होगा। तो मुझे बताओ, एक को तोड़ना आसान होता है कि तीन को? तीन को तो हो गया, ठीक है, सिंपल। <laughs> तीन को तोड़ना कठिन होगा ना, क्योंकि इस, मतलब इसको बॉयल करना कठिन होगा, तो एल्काइन इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर। अब हमने ये भी पढ़ा था, क्या क्या पढ़ा था कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो है वो बर्न होते हैं क्लियर ब्लू फ्लेम से। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा इसमें, ठीक है, क्लियर ब्लू फ्लेम में। जैसे कि एल्केन का एक एग्जाम्पल है, एलपीजी गैस सिलेंडर में भरी जाती है सबसे जो प्रमुख गैस होती है उसका नाम होता है ब्यूटेन। ब्यूट का किसके लिए यूज़ करते हैं? प्रीफिक्स होता है ब्यूट चार कार्बन के लिए, और एन का मतलब है कि वो एक एल्केन है, ऑलराइट। तो ब्यूटेन की अगर बात करें तो ये प्रमुख गैस होती है, वैसे प्रोपेन वगैरह भी होती है, लेकिन मैंने बोला मेन गैस। तो एल्केन को मतलब एक एग्जाम मैंने आपको एक, एक उदाहरण दे दिया, ज-, मतलब इसका यूजेस का कि ब्यूटेन को एलपीजी गैस सिलेंडर में यूज़ किया जाता है, ठीक है। एल्कीन और एल्काइन ये हमारे अनसैचुरेटेड हैं और ये बर्न होते हैं। तभी आपने देखा होगा जो आपके घर में एलपीजी सिलेंडर से जो खाना वगैरह बनता, बनते हो, अगर आपने देखा हो तो, या फिर बनाया हो आपने तो, तो क्लियर ब्लू फ्लेम इस तरह से निकलती है। और अनसैचुरेटेड में अगर बात करें तो येलो सूटी फ्लेम निकलती है इससे। अब एल्कीन की अगर मैं बात करूं तो इसका एक एग्जाम्पल मैं देता हूं, इथाइलिन। इथा, इथ किसके लिए यूज़ करते हैं? ये प्रीफिक्स यूज़ होता है दो कार्बन जहाँ पे होते हैं उसके लिए, तो इथाइलिन। अच्छा, अब मुझे बताओ इसका फॉर्मूला क्या होगा। और फॉर्मूला भी मैंने आपको उसके लिए जनरल फॉर्मूला बताया था कि भाई अगर किसी एल्केन, एल्कीन या एल्काइन का आपको फॉर्मूला लिखना है तो कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे एल्केन के लिए मैंने बताया था C N H two N plus two, जहाँ पे एन है नंबर ऑफ कार्बन्स, तो मैंने बोला ब्यूट जो है चार कार्बन के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, यानी एन की वैल्यू फोर हो गई। अब एन की वैल्यू फोर इस फॉर्मूले में रख दीजिए, आपको मिल, मिल निकल के आ जाएगा ये सी फोर एच टेन हो जाएगा फॉर्मूला ब्यूटेन का। मैंने बोला इथ दो कार्बन के लिए यूज होता है, लेकिन ये एल्कीन है और एल्कीन के लिए फॉर्मूला होता है C N H two N. दो कार्बन जो एक्स्ट्रा लगे थे ये हटा दो इसको। अब यहाँ पे दो रखोगे तो सी टू एच फोर निकल के आएगा, यही हो गया इथ, इथाइलिन का फॉर्मूला। इथाइलिन का फॉर्मूला, इथाइलिन को यूज़ कहाँ पे करते हैं? तो इथाइलिन को हम यूज़ करते हैं फ्रूट राइपनिंग में, फलों को पकाने में यूज़ करते हैं इसको हम लोग फ्रूट राइपनिंग में। और तीसरा है हमारा एल्काइन में एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ एसिटिलीन, या फिर इसको इथाइन भी बोलते हैं, इथाइन बोल लीजिए, ईन, ईन लगा हुआ है ना, ईन, और यहाँ पे आइन लगा हुआ है, ठीक है। इथ है, वहाँ पे भी इथ है, यहाँ पे भी इथ है, मतलब कि ये भी दो कार्बन है, ये भी दो कार्बन है। लेकिन एल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? एल्काइन का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो सी एन दो कार्बन, जैसे कि दो हाइड्रोजन कम किए थे यहाँ से आने में, ठीक है, तो प्लस टू हटा दिया था। अब यहाँ से आ जाने में फिर से दो कार्बन हमें दो हाइड्रोजन कम करने पड़ेंगे, कार्बन नहीं, टू एन माइनस टू कर दो। अब क्योंकि ये इथाइलिन है, इथ प्रीफिक्स किसके यूज, लिए यूज होता है? दो कार्बन के लिए, तो सी टू एच यहाँ पे रखोगे तो दो दूनी चार माइनस दो सी टू एच टू हो जाएगा इसका, ठीक है। इथाइलिन बोल लो या फिर इसी को हम कॉमन नेम इसका है एसिटाइलिन, इसको हम यूज़ करते हैं वेल्डिंग ऑफ मेटल्स में, ठीक है।
वेल्डिंग ऑफ मेटल्स में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the Malayalam new year called in Kerala? Kerala में मलयालम नव वर्ष को क्या कहा जाता है? नव वर्ष भी मैंने आपको पढ़ाए होंगे कि भाई न्यू ईयर जो होते हैं डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया में डिफरेंट नाम से मनाया जाता है इनको। जैसे कि नुआखाई ये कहीं नहीं मनाया जाता है <laughs> न्यू ईयर के फर्स्ट तौर पे, ये उड़ीसा का ही फेस्टिवल है, लेकिन न्यू ईयर फेस्टिवल नहीं है ये, ठीक है। विशु इसका सही आंसर होगा। पोंगल तमिलनाडु का एक फेस्टिवल है, लेकिन ये न्यू ईयर फेस्टिवल नहीं है, तमिलनाडु का है पुथांडू। याद कैसे रखेंगे? तमिलनाडु पुथांडू। और तमिल, और ये चीज़ ध्यान रखना, पोंगल का मतलब पूछ लिया तभी एग्जाम में, पोंगल का मतलब होता है टू बॉयल, उबलता हुआ, एक तरह की डिश होती है पोंगल, ठीक है। और अट्टुकल पोंगल करके एक फेस्टिवल होता है, अट्टुकल डबल क्या होगा, अट्टुकल पोंगल। और ये फेस्टिवल है कहाँ का? केरल का। पोंगल तमिलनाडु का है। उगाड़ी, उगाड़ी कहाँ का है? उगाड़ी भी न्यू ईयर फेस्टिवल है, ये है आंध्र प्रदेश का, आंध्र और तेलंगाना रीजन में मनाया जाता है इसको, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ जैसे कि पटेटी या फिर नवरुज, पटेटी या फिर नवरुज, गुड़ी पड़वा, गुड़ी पड़वा, पोइला बैशाख, पोइला बैशाख। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं सर आप काफ़ी सही प्रोनाउंस करते हैं इसको, <laughs> ठीक है। तो पटेटी, गुड़ी पड़वा, पोइला वैशाख और, और हाँ एक ले लेते हैं लोसार, ठीक है। पटेटी नवरोज़ इसको पारसी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है। गुड़ी पड़वा को महाराष्ट्र में यानी कि मराठी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है इसको। पोइला बैशाख समझ ही होंगे आप, बंगाली कम्युनिटी यानी कि वेस्ट बंगाल में, ठीक है, वेस्ट बंगाल। एंड लोसार अगर मैं बात करूं तो तिब्बतन न्यू ईयर है ये। आप चले जाइए लद्दाख में, अरुणाचल में, ये जो पूरा तिब्बतन पार्ट है ना, ये वाला हिस्सा, मतलब सिक्किम, लद्दाख से लेके अरुणाचल तक, लद्दाख, हिमा, लद्दाख, उत्तराखंड के कुछ पार्ट हो गए, सिक्किम और अरुणाचल, यहाँ सब जगह, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका तिब्बतन, ठीक है, तिब्बतन न्यू ईयर है ये आपका, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना, जितने भी न्यू ईयर फेस्टिवल है ना, ये मनाए जाते हैं पता है किस टाइम पे? ये मनाए जाते हैं आपके, अ, चैत्र वैशाख के टाइम पे, ठीक है, मेनली चैत्र के टाइम पे। कब? यानी कि वही आप ये समझ लो कि मार्च अप्रैल के टाइम पे, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अच्छा, एक अभी हमने फेस्टिवल देखा था ना, कौन सा देखा था? बनालू बतुकम्मा, ये देखा था ना, कहाँ गया ये बतुकम्मा? ये बतुकम्मा हमने देखा था सितंबर अक्टूबर के टाइम पे। तो ये कौन से हिंदी हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग देखें तो कौन से मंथ होते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान रखना। सारे मंथ जितने भी हैं जनवरी से लेकर दिसंबर तक उनको हिंदू मंथ कैलेंडर के अकॉर्डिंग क्या बोलते हैं पता होना चाहिए, ठीक है। तो क्या बोलते हैं अक्टूबर को? अक्टूबर को बोलते हैं कार्तिक, ठीक है, कार, का, कार्तिक बोलते हैं, ठीक है। और सितंबर को क्या बोलते हैं कमेंट बताएंगे, जो कि इसके पहले होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, और इसी टाइम पे कार्तिक के महीने में ही आपकी दिवाली और दशहरा भी सेलिब्रेट किया जाता है। ये जो अभी फेस्टिवल है बातुकम्मा है, दशहरा से पहले होता है, ठीक है। Which is the largest river of the peninsular India? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है?
अगेन रिवर सिस्टम पे मतलब क्वेश्चन आता ही आता है, इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो रिवर सिस्टम हमने किस तरह से पढ़ा था उसको फिर से रिवाइज करते हैं। रिवर सिस्टम पे हम लोगों ने कई बार इस चीज़ को देख चुका है, देख चुके हैं इस चीज़ को, ठीक है। तो एकदम कंठस्थ हो जानी चाहिए चीज़ें, क्योंकि अगर इतना क्वेश्चन आ रहा है रिवर सिस्टम पे तो। तो रिवर सिस्टम को हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, एक तो हिमालय की नदी और एक प्रायद्वीपीय पठार की नदी, यानी पेनिनसुलर इंडिया की रिवर। मतलब कि ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ पे हिमालय और ये है प्रायद्वीपीय पठार। इंडिया के वन ऑफ दी मतलब सिक्स जोग्राफिकल फीचर में टोटल छः जोग्राफिकल फीचर है, मैंने बताया भी थे। जब और कोई क्वेश्चन आएगा तो फिर वहाँ से देखेंगे, अभी उस पर नहीं जा रहे हैं। ये है कि एक यहाँ पे हिमालय है, एक जोग्राफिकल जोग्राफिकल फीचर है, इन्वर्टेड ट्रायंगुलर शेप में, उल्टा ट्रायंगल त्रिभुज के शेप में ये पेनिनसुलर प्लेटू प्रायद्वीपीय पठार है। यहाँ की नदियों में तीन नदियाँ के नदी तंत्र पढ़ने होते हैं, रिवर सिस्टम पढ़ने होते हैं। रिवर सिस्टम का मतलब होता है वो रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज, डिस्ट्रीब्यूटरीज, सारी ट्रीज, ठीक है। इंडस, ब्रह्मपुत्रा एंड गंगा, ठीक है, ये तीन रिवर सिस्टम पढ़ने होते हैं। लेकिन यहाँ पे पेनिनसुलर इंडिया की बात हो रही है तो इसको अभी हटा देते हैं। वैसे हम तीनों तो आई थिंक पता नहीं, लेकिन ये दो तो पूरा ढंग से पढ़ चुके हैं और दो दो तीन तीन बार पढ़ चुके हैं, इंडस और ब्रह्मपुत्रा वाला। गंगा आई थिंक पूरा ढंग से नहीं पढ़ा, लेकिन गंगा के रिगार्डिंग जो अलकनंदा भागीरथी मिलती हैं और जितने प्रयाग बनते हैं, कर्ण प्रयाग, नंद प्रयाग, विष्णु प्रयाग, देव प्रयाग, सारे प्रयाग पढ़ चुके हैं, ठीक है। किसी दिन गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज भी पढ़ लेंगे, बस वही बचा है। पेनिनसुलर रिवर भी आई थिंक पढ़ चुके हैं, नहीं पढ़े, मतलब पढ़ तो चुके हैं, लेकिन फिर से मैं इसको समराइज़ कर देता हूँ, ठीक है, कि यहाँ पे ज़्यादातर हमारी नदियाँ हैं वो ईस्ट फ्लोइंग हैं, ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं। और ईस्ट में क्यों ज़्यादातर नदियाँ बहती हैं? क्योंकि हमारा जो प्रायद्वीपीय पठार है इन्वर्टेड ट्रायंगुलर शेप का जो है, ये ईस्ट की तरफ ही टिल्टेड है, तो झुकाव वहाँ हो तो नदियाँ भी वहीं की तरफ बहेंगी। तो यहाँ पे जाके ये डेल्टा क्रिएट करती हैं। यहाँ पे जाके डेल्टा, डेल्टा क्या होता है, जो भी मतलब रेत वगैरह ये सब ले जाती है यहाँ से इकट्ठा करती है, इसको डेल्टा बोलते हैं, ठीक। और जो दूसरी टाइप ऑफ रिवर्स होती हैं वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर होती हैं, जैसे नर्मदा हो गई, ठीक है, ताप्ती हो गई। ये क्या है, ये यहाँ पे आके ईस्चुरी क्रिएट करती हैं, ज्वारबद्ध उन्मुख क्रिएट करती हैं, ईस्चुरी क्रिएट करती हैं दोनों रिवर्स, ठीक है। ये सिर्फ ऐसा नहीं दो ही रिवर्स हैं, बहुत सारी रिवर्स हैं, जैसे ईस्ट फ्लोइंग में भी यहाँ पे नीचे एक वैगई करके है, यहाँ पे आंध्र प्रदेश में एक पन्नर करके रिवर है। तो चलिए अभी हम वेस्ट फ्लोइंग पे ना फोकस करके फिर से ईस्ट फ्लोइंग पे थोड़ा फोकस कर लेते हैं। अभी महानदी अगर बात करें तो इसमें हीराकुद डैम है जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट डैम है, मेजर रिवर है उड़ीसा की। देन ये जो नदी है गोदावरी नदी है, और गोदावरी को वृद्ध गंगा के नाम से जानते हैं, दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं। निकलती कहाँ से है? निकलती है वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट में एक जगह है महाराष्ट्र में पड़ती है, त्र्यंबकेश्वर, महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र में जगह पड़ती है त्र्यंबकेश्वर। याद कैसे रखना था? जी से गोदावरी, टी से Trimbakeshwar, G T, G T road, ठीक है, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है ये गोदावरी नदी। इसकी ट्रिब्यूटरी सहायक नदियां क्या थी? वेनगंगा, पेनगंगा, वर्धा, मंजीरा, प्राणहिता, सबरी, इंद्रवती। ये हैं सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज यानी सहायक नदियां। वेनगंगा, पेनगंगा, वर्धा, मंजीरा, प्राणहिता, सबरी, इंद्रवती। देन आ जाते हैं कृष्णा पे। ये भी पश्चिमी घाट से निकल रही है, ये भी महाराष्ट्र से ही निकल रही है, मैं आपको बता दूं, ठीक है, भले थोड़ा सा मैंने नीचे ड्रॉ कर दिया हो, लेकिन महाराष्ट्र से निकलती है। और ये निकलती है आपकी कृष्णा महाबलेश्वर से, महाबलेश्वर, ये भी कहाँ पे है? वेस्टर्न घाट में, महाराष्ट्र में। And then talking about Kaveri, Kaveri की अगर बात करें तो ये ब्रह्मगिरी हिल्स, कोडागु डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटक में, कर्नाटक से निकलती है, कर्नाटक में कोडागु करके डिस्ट्रिक्ट है कि वहाँ से निकलती है। ताल कावेरी नामक जगह है, लेकिन ताल कावेरी तो आपसे पूछेगा नहीं, वो पूछेगा, डालेगा आपसे ब्रह्मगिरी ऑप्शन में, ठीक है, ब्रह्मगिरी। टॉकिंग अबाउट कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज और कावेरी की ट्रिब्यूटरीज, तो कृष्णा की अगर बात करें तो हम लोगों ने याद किया था भीम, तू यानी तुंगभद्रा, मौसी, मूसी, को, कोयना, घाट, घाट प्रभा, को ले जाके माल रिसीव कर, तो माल प्रभा, भीम, तुंगभद्रा, मूसी, कोयना, कोयना, घाट प्रभा और माल प्रभा, ये हमारी है कृष्णा की ट्रिब्यूटरीज। और कावेरी की मैंने आपको इस तरह से याद करवाई थी कि जिसके नाम के लास्ट में यानी सफिक्स नियति होगा, का बी नी, भवानी, ठीक है, हेमवती, ठीक है, अमरावती, ये सब किसकी हैं? ये हैं कावेरी की। लेकिन इंद्रवती ये जो हैं ये गोदावरी की हैं, ये कावेरी की नहीं है। ये भले इनके लास्ट नाम के आगे, नाम, नाम के लास्ट में ती लगा हुआ है, बट ये एक एक्सेप्शन के केस में आप इनको रख सकते हैं। तो आंसर क्या होगा? लार्जेस्ट रिवर है ये, तभी तो इनको हम दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। इंडिया, नॉर्थर्न इंडिया या फिर ओवरऑल इंडिया की लार्जेस्ट रिवर कौन है? गंगा। उस तरह हमारी गोदावरी पेनिनसुलर प्लेट्यू, पेनिनसुलर इंडिया, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। Which of the following is not an autobiography of a sports person? इनमें से तीन किसी एक खिलाड़ी की आत्मकथा होंगी और एक नहीं होगी। The race of my life, Bhaag Milkha Bhaag, Milkha Singh ji की है, ठीक है, मिल्खा सिंह जी की है, ठीक है। Straight from the heart Kapil Dev की है, कपिल देव। और प्लेइंग इट माई वे आप सभी जानते हैं सचिन तेंदुलकर, अलॉन्ग विद इनके को ऑथर थे इसमें बोरिया मजूमदार। आंसर है courage and conviction, because courage and conviction जो है ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो पुराने रह चुके हैं हमारे जनरल वी के सिंह, उनकी किताब है ये, general V K Singh. Talking about other autobiographies of sports person, जैसे कि 281 and beyond, the test of my life, the test of my life, a century is not enough, ठीक है, a century is not enough यानी एक सेंचुरी काफ़ी नहीं है। टी शर्ट उतार के और लॉर्ड्स के स्टेडियम में लहराने हैं उसको, कौन? <laughs> सौरव गांगुली। याद है, देखा है सबने किस तरह से टी शर्ट उतार के इंग्लैंड के खिलाफ, है ना, गूज बम मोमेंट था वो एकदम। The test of my life की अगर बात करेंगे तो युवराज सिंह, युवराज सिंह, क्योंकि लाइफ ने इनका टेस्ट लिया था, कैंसर हो गया था इनको, आपको पता है। 281 एंड बियॉन्ड VVS Laxman. अच्छा ये बताइए, दी अनब्रेकेबल ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? ये एक बॉक्सर है हमारी जिनका नाम एम से शुरू होता है, जो कि मणिपुर के चूराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं, जहाँ पे कुकी और मेटी के बीच में बहुत ज़्यादा रिवोल्ट हुए थे। कमेंट में आपको बताना है। अगला question, after about 75 years of Harshvardhan's death, Harshvardhan's death, dash rose to power in Kannauj. Harshvardhan की मृत्यु के लगभग 75 वर्षों बाद कन्नौज में सत्ता में कौन आए? कन्नौज में, कन्नौज, वही कन्नौज जिसके लिए क्या हुआ था, ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था, त्रिपक्षीय युद्ध हुआ था, ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था। किसके बीच में स्ट्रगल हुआ था? तीन कौन सी डायनेस्टीज थी? एक तो गुर्जर प्रतिहार थे नॉर्थ इंडिया के, गुर्जर प्रतिहार नॉर्थ इंडिया के, सदर्न और या फिर सेंट्रल सदर्न इंडिया के अगर हम बात करें तो उसमें थे आपके राष्ट्रकूट, ठीक है, राष्ट्रकूट, और ईस्टर्न इंडिया के थे पाल। इन तीनों लोगों के बीच में ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था कन्नौज के लिए ही। जीत तो किसी के नहीं हुई थी डिसाइसिव अगर बात करें, हाँ लास्ट में, लेकिन गुर्जर प्रतिहार थोड़ा सा विक्टोरियस एमर्ज हो गए थे, लेकिन वो नहीं पूछेगा, ये पूछेगा कौन लोग इन्वॉल्व थे। अब हर्षवर्धन की डेथ, अब अगर मैं बात करूं तो आप खुद सोचो, हर्षवर्धन कब आए थे? गुप्तास के बाद आए थे, ठीक है। और हर्षवर्धन को हराया किसने था? नर्मदा नदी के तट पे, बता चुका हूं मैं आपको, पुलाकेसिन टू ने हराया था। तो खुद ही सोचो, पुलाकेसिन टू इनके डेथ के 75 साल बाद मतलब होंगे क्या? ऐसा तो है नहीं पुलाकेसिन ने मतलब 10 साल की उम्र में इनसे युद्ध लड़ा था। हाँ तो वही 75 में, हाँ हो सकता है कि पचासी साल के पचासी साल की उम्र में ये पावर में आया हो। यही तो लॉजिकल हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ लॉजिकल हो सकता है भाई। 100 साल की उम्र में तो कोई नहीं आ रहा है कि भाई 25 के होंगे, ठीक है, 25 भी वो मान लेते हैं कि चलो 25 भी, तो 100 साल की उम्र में कोई नहीं आ रहा है कि यहाँ पे पावरफुल, ठीक है, तो लॉजिकल नहीं है, आप आराम से इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। पुलाकेसिन टू में हमने क्या पढ़ा था? पुलाकेसिन टू एक चालुक्यन रूलर थे जो जो कि बादामी ऑफ चालुक्या से बिलोंग करते थे। ये कहाँ के चालुक्या थे? बादामी ऑफ चालुक्यास। अब ये बादामी और काजू वो सभी बता देता हूँ मैं आपको, <laughs> बादामी वादामी क्या है ये। तो देखो यहाँ पे चालुक्या डायनेस्टी थी, तीन चालुक्या थे, इनको चालुक्या ऑफ बादामी बोलते हैं, ठीक है। ये लोग थोड़ा सा यहाँ पे स्प्रेड हो गए तो इनको ईस्टर्न चालुक्या बोलते हैं। इनकी कैपिटल वेंगी हुआ करती थी, इन लोगों की वातापी हुआ करती थी, वातापी। जब ये लोग थोड़ा सा सबसाइड कर गए क्योंकि पल्लव ने इन पे अटैक कर दिया, पल्लव थे नरसिम्हवर्मन वन, पल्लव थे नरसिम्हवर्मन वन, ये बेटे थे महेंद्र वर्मन वन के। महेंद्र वर्मन वन को भी पुलाकेसिन टू नहीं हराया, पुलाकेसिन टू ने हर्षवर्धन को हराया नर्मदा नदी के तट पे, ठीक है, पहला। दूसरा, महेंद्र वर्मन को भी पुलाकेसिन टू ने हराया, जो कि एक पल्लव रूलर थे, और इनके बेटे थे नरसिम्हा वर्मन वन, जिन्होंने फिर पुलाकेसिन टू की हत्या कर दी। तो आप खुद ही सोच सकते हैं पुलाकेसिन टू कहाँ से थ्रोन पे आ जाएंगे कन्नौज के। और पुलाकेसिन टू को हराने के बाद इन्होंने टाइटल लिया था वातापी कोंडा, यानी कॉन्करर। कोंडा का मतलब कॉन्करर होता है, वातापी का मतलब वातापी का कॉन्करर, क्योंकि वातापी कैपिटल थी चालुक्य, उसको कॉन्कर कर लिया उन्होंने अभी, इसलिए। और बाद में जब ये लोग कॉन्कर कर लिए तो पल्लव इन पर डोमिनेंट हो गए, छोटे सी जगह में सिमट के रह गए। जब बाद में फिर से एमर्ज हुए तो उनको लेटर चालुक्य बोलते हैं। और ये जो ये चालुक्य लोग थे, ये एक कदम्ब करके डायनेस्टी थी, उसके फ्यूडेटरी थे कदम्ब करके, ठीक है, they are the feudatories of Kadambas, ठीक। तो यहाँ पे ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता। दो ऑप्शन हमारे लॉजिकली जो हमने पढ़ा है उसके बेसिस पे एलिमिनेट कर दिया है। आंसर इसका यशोवर्मन होगा। बहुत ही छोटी सी डायनेस्टी वर्मन डायनेस्टी सेटअप करी थी, जिसके बारे में ज़्यादा कोई साक्ष्य हमें मौजूद नहीं है। हर्षवर्धन की अगर बात करें तो हर्षवर्धन ने चौदह सौ साल पहले रूल किया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसके टाइम पे दूसरा चाइनीज ट्रैवलर ह्यून सांग, जिसने की किताब सी यू की लिखा था, क्या सी यू की, और ह्यून सांग को हम जुआन जांग के नाम से जानते हैं, जुआन जांग के नाम से जानते हैं। और हर्षवर्धन की किताब है हर्षचरित्र, जो कि बाण भट्ट ने लिखी है। इन्होंने क्या लिखी है? इन्होंने लिखी है रत्नावली, ठीक है, ध्यान रखना हर्षवर्धन ने। और कुछ और कुछ तो नहीं। हाँ, ये पुष्यभूति डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, जिसको वर्धन डायनेस्टी के नाम से भी बोलते हैं, जो हर्षवर्धन डायनेस्टी है। इनके भाई का नाम था राज्यवर्धन और इनकी बहन का नाम था राज्यश्री। हमने सब कुछ देखा था किस तरह से राज्यश्री को जो है, या फिर लंबी स्टोरी उस पर अभी नहीं जाते हैं, ठीक है, तो अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखना है आपको। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number eight. The institution of Nayak in the Vijayanagar empire was studied in detail by Fernao Nuniz, who is a. Vijayanagar साम्राज्य में नायक संस्था का विस्तार से अध्ययन। अब मेरे दिमाग में पता नहीं वही चीज़ चल रही बार बार कि मैं बता देता हूँ, क्योंकि मैंने तुम्हें बताया नहीं है, तो मैं इसको पहले बताऊँगा फिर आगे बढ़ूँगा, ठीक है। अब दिमाग मान मान नहीं रहा है। तो अब यहाँ पे हुआ ये था कि ये हर्षवर्धन थे, ठीक है, और इनके भाई थे राज्यवर्धन, ठीक है, राज्यवर्धन और राज्यश्री इनकी बहन थी। तो मतलब यहाँ पे हम वो जो नहीं रीजनिंग में आप बनाते हो पूरा <laughs> ट्री डायग्राम, तो वो बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हर्षवर्धन थे, उनके भाई थे राज्यवर्धन, ठीक है, प्लस प्लस क्योंकि मेल है और ये फीमेल है। इनकी शादी जिससे हुई थी उसका नाम ग्रहवर्मन था, वो आपको याद करने की जरूरत नहीं है। वो ग्रहवर्मन कन्नौज का रूलर था। अब उसको एक रूलर हुआ था, गुप्ता करके नाम था उसका, कुछ क्या नाम था उसका एग्जैक्टली, देवगुप्ता, वो मालवा का रूलर था, ठीक है। तो देवगुप्ता ने शशांक, जो गौड़ का राजा था, गौड़ ये बंगाल में प्रोविंस पड़ती थी वहाँ का, तो उसके साथ मिलके मार डाला, ठीक है। राज्यवर्धन ने बदला लिया, राज्यवर्धन ने देवगुप्ता को मारा, फिर शशांक ने राज्यवर्धन को मार दिया, फिर हर्षवर्धन ने शशांक को मारा। तो क्वेश्चन बस ये ध्यान रखना कि ये पूछ सकता है कि शश-, शशांक कहाँ का रूलर था, क्योंकि ये पूछा जा चुका है। तो शशांक गौड़ प्रोविंस का रूलर था, जो कि बंगाल का एक प्रोविंस था, ठीक है, गौड़ का, और देवगुप्ता मालवा का था। बस थोड़ा सा ध्यान रखना, वैसे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है इसको। The institution of Nayak in the Vijayanagar empire was studied in detail by Fernao Nuniz who is a.
तो ये नायक का इंस्टीट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कि भाई ये अमर नायक कौन होते थे? अमर नायक। तो अमर नायक ये मिलिट्री कमांडर हुआ करते थे, पहले तो ये ध्यान रखना। होते कौन थे ये? मिलिट्री कमांडर होते थे जिनको कि ज़मीन दी जाती थी कि भाई आप एक तरह से आप गवर्न करो, आप एडमिनिस्ट्रेशन संभालो, आप मिलिट्री कमांडर हो, उसके बदले में आपको ज़मीन देंगे। ज़मीन कौन देता था? राया देता था। राया मतलब किंग देता था। जो विजयनगर एम्पायर में आपने कई सारे किंग के नाम सुने होंगे, जैसे कि सबसे फेमस किंग कृष्ण देव राया, राया मतलब चीफ, ठीक है। ऐसे देव राया फर्स्ट, देव राया सेकंड, तो राया वहाँ पे नाम का यूज़ होता है, ठीक है। तो फर्नाओ नुनीज़ की अगर बात करें तो ये इटालियन ट्रैवलर था, ठीक है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा, फर्नाओ नुनीज़। फर्नाओ नुनीज़ की अगर बात करें तो ये अच्युत राया के टाइम पे आए थे, ठीक है, अच्युत राया के टाइम पे आए थे ये। कुछ और ट्रैवलर्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। विजयनगर एम्पायर के बारे में तो बहुत सारी चीज़ें देख चुके हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा बनाते हैं स्पेसिफिक टू दी ट्रैवलर। तो फर्नाओ नुनीज़ अच्युत राय के टाइम पे इटालियन ट्रैवलर इटली से आया था ये, ठीक है। Domingo Paes and Duarte Barbosa, ठीक है, Domingo Paes and Duarte Barbosa ये किसके टाइम पे आए थे? ये दोनों लोग आए थे के डी आर। जब मैं के डी आर लिखूँ तो आप समझ जाओ कृष्णदेव राय जी की मैं बात कर रहा हूँ, जो किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। ये मत बोल देना सर विजयनगर डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। विजयनगर एक एम्पायर है, मैंने आपको समझाया था, जैसे कि उत्तर प्रदेश एक एम्पायर है, इसमें बसपा भी आई, इसमें सपा भी आई, इसमें भाजपा भी आई, तो ये क्या है, ये डायनेस्टीज ऐसे समझ सकते हो, इससे रिलेट कर सकते हो। तो के डी आर तुलुव डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। इसमें चार डायनेस्टीज़ का रूल रहा था, संगम, सुलुव, तुलुव और लास्ट थी अराईवीडू। उससे तुलुव से बिलोंग करते थे। पोर्चुगीज़ ट्रैवलर थे दोनों के दोनों। कहाँ से आए थे? उसी देश से आए थे जहाँ से हमारे कौन है, रोनाल्डो हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें, ये तो हो गया अब्दुल रज़ाक, पर्शियन ट्रैवलर थे ये अब्दुल रज़ाक। अभी अब्दुल रज़ाक पाकिस्तान का वो बॉलर नहीं है, ठीक है। <laughs> ये पाकिस्तान से आया था या शोएब मलिक दूसरी शादी कर ली है, सुना है। <laughs> सही है क्या है? तो खैर, Niccolo Conti, Niccolo di Conti, Niccolo Conti की अगर बात करें तो ये आए थे देवराया सेकंड फर्स्ट के टाइम टाइम पे, ठीक है। और ये थे पर्शियन ट्रैवलर, पर्शियन मतलब ईरान से, और ईरान से फिर मुझे पाकिस्तान याद आ रहा है, पता नहीं क्यों, ठीक है। और निकोलो कॉन्टी है इटली से, निकोलो दी कॉन्टी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा, और अच्छा चलो थोड़ा सा ये पेज खाली नहीं छोड़ते हैं, बुरा लग जाएगा फिर। तो विजयनगर एम्पायर की अगर बात करें तो कब सेटअप हुआ था, कब स्टैब्लिश हुआ था? थर्टीन थर्टी सिक्स ए डी में सेटअप हुआ था ये। किसने स्टैब्लिश किया था? हरिहर और बुक्का ने इसको स्टैब्लिश किया था। और इस एम्पायर का एंड कब हुआ था? 1565 में हुआ था इसका एंड, बैटल ऑफ तालीकोटा, जिसको कि हम बैटल ऑफ राक्षसी तांगड़ी के नाम से भी जानते हैं, बिकॉज ये गांव के नाम थे दो वहाँ पे, राक्षसी तांगड़ी, जहाँ पे ये युद्ध लड़ा गया था, जहाँ पे कि डेक्कन के सुल्तान्स डेक्कन के कौन से सुल्तान? ये कृष्णा रिवर है, इसके नीचे विजयनगर, इसके ऊपर बहमानी सुल्तान। तो बीजापुर, अहमदनगर और गोलकोंडा बैग ने जो है इन पर अटैक कर दिया और बैग ने जो है इनको डिफीट कर दिया। ठीक है, वैसे तो ये जो डेक्कन के सुल्तान थे, हमने पढ़ा था कि पांच, ये जो बहमानी किंगडम है पांच डेक्कनी सल्तनत में टूट गया था, उसमें से बीजापुर, अहमदनगर और गोलकोंडा ने अटैक किया था। बाकी दो कौन है? बेरार है और पांचवा आप बताएंगे, बेरार, बीजापुर, अहमदनगर, गोलकोंडा, और एक यहाँ पे है जिसका नाम ए से शुरू होता है, जरा बताइए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The importance of directive principles is that they contain dash of the state towards its citizens. निदेशक सिद्धांतों का महत्व यह है कि उनमें राज्य को अपने नागरिकों के प्रति कैसा होता है, मतलब क्या होता है? Positive obligation, neo liberal obligations, negative obligations या फिर कलेक्टिविस्ट ऑब्लिगेशंस। तो डीपीएसपी की अगर बात करें तो जल्दी से रिवाइज करते हैं क्या क्या हमें पता है। Part three of the sorry part four of the constitution में, भाग नंबर चार संविधान में, आर्टिकल नंबर 36 से 51 में है। और मैंने पूछा था कि आप में से कितने लोगों को स्टोरी नहीं पता है तो कमेंट बताओ, तो आप में से कुछ लोगों ने बोला नहीं पता है, तो अभी स्टोरी बताते हैं वो, ठीक है। और आयरलैंड से इनको हमने लिया है। एंड now ये पॉजिटिव ऑब्लिगेशन या नेगेटिव ऑब्लिगेशन, अब एक चीज़ तो पक्का है ये इन दोनों में से होगा। मैंने एक चीज़ भी आप में से काफ़ी लोग जानते होंगे, मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले तो एक तो बताया था कि आंसर सिमिलर ऑप्शंस में होता है। सिमिलर ऑप्शन नहीं लग रहा है आपको, पॉजिटिव नेगेटिव। अभी पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? ये पॉजिटिव है, कैसे? State has to do this, state has to do this, state has to secure early childhood care, state has to secure or to or to establish the panchayat, state has to secure the right to work. मतलब स्टेट को करना है, करना है, करना है, इसलिए पॉजिटिव है। वो रिस्ट्रिक्ट करता नहीं करना है, जैसे state shall not discriminate, article 15 यही बोलता है ना, state shall not discriminate, not discriminate, तो एक नेगेटिव राइट है। जहाँ पे चीज़ करने को बोली जाती है पॉजिटिव, जहाँ पे रोका जाता है नेगेटिव, ठीक है। अब ये देखो डीपीएसपी है पार्ट फोर में। अब थोड़ा सा स्टोरी रिलेट करके, मतलब पूरा तो नहीं करते, नहीं तो फिर पूरा डीपीएसपी का ही चैप्टर बन जाएगा ये। इसको रखते हैं लिमिटेड, यहाँ तक रखें लिमिटेड, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है, 44 तक। फिर यहाँ से यहाँ पे अगले वाले में देख लेंगे स्टोरी। तो इस तरह से भाई 36 में तो स्टेट का डेफिनेशन दिया हुआ है कि भाई स्टेट का क्या मतलब है, और ये वही मतलब है जो आर्टिकल नंबर 12 में है, यानी कि सब कुछ आ जाता है। मैंने आपको बताया था कि जब भी क्वेश्चन पूछ ले कि स्टेट के तहत आर्टिकल 12 या फिर 36 में कौन कौन आता है, तो answer all of these. 37 application of the principles contained in this part, ठीक है, मतलब कि ये एक तरह से ये बोलता है ये नॉन जस्टिसिएबल है, हम तुमको पहले ही बोले दे रहे हैं कि यहाँ पे तुम ये मत देख लेना राइट टू वर्क है, तुम बेरोजगार हो तो हमारे पास कोर्ट में चले आओ कि देखो यहाँ पे तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है राइट टू वर्क और हमें तो वर्क है ही नहीं है, तो ये नॉन जस्टिसिएबल है, नहीं वाद योग्य नहीं है ये। अब आते हैं एक्चुअल जो स्टार्ट होते हैं 38 से, तो ऐसे याद रखो एक एलडीसी है, ठीक है, लोअर डिवीजन क्लर्क है जो पब्लिक हेल्थ सेंटर में काम करता है।
ठीक है। उसको लगा कि यार मतलब हमें कुछ करना है, लोगों के लिए करना है, मतलब कुछ गरीब लोगों के लिए, उसके अंदर मतलब ये चाहत उठी और उसको लगा कि यार अब यूपीएससी क्रैक करके तो मतलब सिविल सर्विसेज आईएएस बन के ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, तो हमारी एज निकल गई, तो हम लोगों के लिए कुछ करते हैं। तो उसने क्या किया, सबसे पहले तो लोगों को जस्टिस दिलाया, न्याय दिलाया, क्योंकि लोग आपस में लड़े मरे जा रहे हैं, काम से कुछ लेना देना है नहीं उनका। तो उसने सोचा कि पहले हम जस्टिस दिलाएंगे और लीगल एड दिलाएंगे उनको, ठीक है, ताकि उनके जो केस वेस है उनका निपटारा हो, ज़मीन का बंटवारा ये वो सब है तो सब बंटवारा सब खत्म हो। फिर पंचायत बुलाएंगे, गांव की पंचायत, विलेज पंचायत बुलाएंगे, भाई आर्टिकल 44 ऑर्गेनाइजेशन विलेज पंचायत, उनको काम दिलाएंगे, शिक्षा दिलाएंगे, पब्लिक असिस्टेंस दिलाएंगे, यानी कि एक तरह से काम दिलाएंगे, ऐसे याद कर लो। जब काम दिलाएंगे तो काम करने जाएंगे तो वहाँ पे अच्छी कंडीशंस हैं काम करने वाली कि नहीं है वो चेक करेंगे। Just and human condition of work होनी चाहिए, जो माताएं बहनें काम कर रही हैं उनको मैटरनिटी रिलीफ मिलनी चाहिए, जैसे वो प्रेग्नेंट हैं तो उनको ऐसा नहीं कि भाई उनको जो लीव की ज़रूरत है लेकिन आप उनका सैलरी नहीं दे रहे हो, ठीक है, तो वो चीज़ आपको करनी है, उसको मैटरनिटी रिलीफ बोलते हैं कि आप मैंने अगर मान लो कोई महिला अगर मान लो प्रेगनेंसी के वजह से नहीं काम किया उसने मतलब एक महीने, तो एक महीने की सैलरी देनी पड़ेगी आपको, ठीक है। अब ठीक है, कंडीशंस तो ठीक ठाक हैं, उसने ये भी सिक्योर कर लिया, लेकिन उनको भत्ता ठीक ठाक मिल रहा है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि पूरे दिन काम करने के बाद दिन में अस्सी रुपये पकड़ा देता है जो वो मालिक है, तो लिविंग वेज मिलना चाहिए फॉर वर्कर्स। उसके बाद उसने ये देखा कि ठीक है यार, मैं तो हर बार तो चीज़ों को कर नहीं पाऊंगा कि मैंने ये भी कर दिया वो भी कर दिया, अब मेरे जाने के बाद ये चीज़ें ठीक रहेंगी कि नहीं रहेंगी, इसलिए मैं एक काम करता हूँ कि वर्कर्स का पार्टिसिपेशन इंश्योर कर देता हूँ मैनेजमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज़ में, यानी कि जब इंडस्ट्रीज़ का जो भी मैनेजमेंट होगा उसमें वर्कर्स की भी भागीदारी होगी, श्रमिकों की भी भागीदारी होगी, ठीक है। तो बस इतना यहाँ तक याद कर लो। 44 तो बहुत ही आसान है, 4 4 कितना समान सा लग रहा है, तो समान आचार संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, खत्म, ठीक है। अब ये L D C P H C अभी नहीं बता रहा हूँ, इसके पीछे का भी रीज़न है, इसका लिवलीहुड मतलब इसका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है, इसका कंसंट्रेशन है, इसका equal pay for equal work है, इसका मतलब हेल्थ है, इसका मतलब चिल्ड्रन है, लेकिन वो बताने चला गया तो फिर ज़्यादा फालतू में डीप हो जाएगा, अभी के लिए नहीं है वो है, तो अब यहाँ तक याद, यहाँ से याद कर लो। लेकिन याद इसको ऐसे करना होता है कि 39 में एक L D C goes to P H C है, ये 39 डीप है, 39 में टोटल छः राइट, ये छः डी पी एस पी एक तरह से दिए हुए हैं, ऐसे समझ लो छः दिए हुए हैं प्रोविजंस, तो वो हम अभी नहीं देख रहे हैं, ठीक है। और इसमें वेलफेयर की बात है, तो ऐसे याद कर लो, लोगों का वेलफेयर करने के लिए एक लोअर डिवीजन क्लर्क जो पब्लिक हेल्थ सेंटर में काम करता है, जस्टिस दिलाने के लिए विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज करवाई, काम दिलाया, just and human work conditions वो इंश्योर करी, फिर रहने योग्य भत्ता दिलाया, लिविंग वेज, और पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स को इंश्योर किया, जिसको कि हम देखेंगे अमेंडमेंट से ऐड किया गया था, कौन कौन से डी पी एस पीज़ को अमेंडमेंट से ऐड किया गया था वो अभी छोड़ दो, वो आगे देखेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड और समान आचार संहिता, ठीक है, अभी के लिए सिर्फ इतना ही। In the Dravidian style of architecture the gateway of the temples are known as, वास्तुकला की द्रविड़ शैली में मंदिरों के प्रवेश द्वारों को क्या, किस रूप में जाना जाता है? छतरी, <laughs> पूरम, मंडप या फिर तोरण। तो छतरी हमने देखा था स्तूपा में, छतरी एक्चुअल में नहीं था, वो छत्र था, ठीक है। ये हर्मिका हुआ करता था स्तूपा में, ये हर्मिका था, ये छतरी था या फिर छत्र था, ये क्या था? ये जो हेमिस्फेरिकल डोम है, ये था आपका अंड। ये यहाँ पे जो गेटवे टाइप लगे हुए थे ना, ये गेटवे को बोलते थे तोराना या फिर तोरान। और यहाँ पे जहाँ पे वो पाथवे उसको मेधी बोलते हैं, और यहाँ पे जो रेलिंग लगी होती है उसको वेदिका बोलते हैं। ये सब हम देख चुके हैं पहले ही, ठीक है, वेदिका बोलते हैं। और मेधी वो पार्ट होता है जहाँ पे लोग टहलते हैं। अब आते हैं हम टेम्पल आर्किटेक्चर देखते हैं। तो ये पता है कौन सा टेम्पल है, कितना बढ़िया टेम्पल है ना, एकदम मज़ा आ जाता है देख के। तो ये टेम्पल है बृहदेश्वर टेम्पल, कहाँ का? थंजावुर का। किसने बनवाया था इसको? कौन से चोला रूलर ने बनवाया था? बृहदेश्वर टेम्पल है। बृहदेश्वर, देखो बृहदेश्वर टेम्पल दो थे, एक तो था तंजौर का, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं तंजौर वाला ही है ये, तंजौर का, ठीक है। इसको बनवाया था राजा राजा वन जी ने, ठीक है, राजा राजा वन ने बनवाया था। ये रा, राजा मैंने लिख दिया, राजा राजा वन होगा, ठीक है। और एक हमारा बना था गंगई कोंडा में, गंगई कोंडा चोलापुरम में। और गंगई कोंडा का टाइटल किसने लिया था? राजेंद्र चोला वन ने, या फिर राजेंद्र वन इन शॉर्ट, तो उन्होंने ही बनवाया था यहाँ पे। ये जो देख पा रहे हैं तंजौर का है। ये पता है, ये जो पहले ये देखो तुम, ठीक है, ये है नॉर्थ इंडिया का टेम्पल, ये है नॉर्थ इंडिया का टेम्पल, और ये है इधर जो आप देख पा रहे हैं ये साउथ इंडिया का टेम्पल है, साउथ इंडिया का टेम्पल। अभी मैं आपको अयोध्या भी ले चलूँगा, ठीक है। नॉर्थ इंडिया का टेम्पल है और साउथ इंडिया का टेम्पल है। नॉर्थ इंडिया का जो टेम्पल होता है वो नगर स्टाइल में बनता है, एन फॉर नॉर्थ और एन फॉर नगर स्टाइल। और जो साउथ इंडिया का है वो द्रविड़ स्टाइल, यानी कि द्रविड़ शैली में ये बनता है, ठीक है, द्रविड़ स्टाइल में बनता है ये। अब इसमें खासियत क्या होती है वो समझते हैं। <clears throat> देखिए, जब आप टेम्पल में घुसते हैं ना, तो जो हॉल होता है, पिलर्ड हॉल होता है, उसको मंडप बोलते हैं। चाहे नॉर्थ इंडिया में ले लो, चाहे तुम साउथ इंडिया में ले लो, लिटिल बिट डिफरेंसेस हो सकते हैं, लेकिन वो डिफरेंसेस ये होते हैं, जैसे कि इसमें क्या है, अब देखिए इसमें एक मेन श्राइन है, मेन श्राइन है, यहाँ भी एक मेन श्राइन है, लेकिन सब्सीक्वेंट छोटे छोटे श्राइन भी मिलेंगे नॉर्थ इंडिया में जो साउथ इंडिया में नहीं होता है। ये लिटिल डिफरेंस है, लेकिन मंडप दोनों में, मंडप मंडप मतलब हॉल, एंट्री हॉल समझ सकते हो, ठीक। ये कॉमन है। और दूसरी चीज़ क्या कॉमन है? गर्भगृह। सुना तो होगा तुमने अभी, जब ये अयोध्या अयोध्या ये मतलब राम जी का प्राण प्रतिष्ठान हुआ तो गर्भगृह गर्भगृह बार बार न्यूज़ में आ रहा था। गर्भगृह मतलब जहाँ पे मूर्ति रखी होती है जिन भगवान का वो मंदिर होता है, इसको हम बोलते हैं सैंक्टम सैंक्टोरम। अगर कभी पूछ ले what is sanctum sanctorum, तो सैंक्टम सैंक्टोरम होता है गर्भगृह जहाँ पे भगवान की मूर्ति स्थापित की जाती है। अब डिस्टिंग एक एक चीज़ और है, शिखर देख पा रहे हो यहाँ पे, यहाँ भी शिखर, यहाँ भी शिखर है, लेकिन दोनों अलग हैं। शिखर यहाँ पे ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये चीज़, ये जो ऐसा बना हुआ है, और शिखर यहाँ पे जो टॉप है ना उसका, उसको बोलते हैं शिखर को साउथ इंडिया में। इसको तुम भूल भी सकते हो, लेकिन मंडप को मत भूलना, गर्भगृह को मत भूलना, और तीसरी चीज़ अब जो मैं बता रहा हूँ उसको मत भूलना, ठीक है। शिखर समझ में आ गया। और एक चीज़ क्या मतलब जो मेन अगर हम डिफरेंस देख रहे हैं तो एक चीज़ देखो, ये जो है नॉर्थ इंडिया का टेम्पल इस तरह से नहीं दिख रहा आपको, इस तरह से, इसको बोलते हैं कर्वी लीनियर शेप में होते हैं। यहाँ पे ऐसे स्टेप में ऐसे खट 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 ऐसे हो रहा है, ऐसे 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 है कि नहीं, तो इस तरह से बनता है द्रविड़ स्टाइल का आर्किटेक्चर। ये आपको देख के समझ में आ रहा होगा जो यहाँ पे कर्वी लीनियर होता है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ये गोपुरम। गोपुरम आपको सिर्फ साउथ इंडिया में ही मिलेगा, ये क्या होता है? ये गेटवे होता है। गेटवे है कि भाई अब यहाँ से तुम जो एंटर कर रहे हो ना, वो मंदिर में तुम एंटर कर रहे हो। ये गोपुरम है, यहाँ पे फिर ऐसे चलते चले जाओ, चलते चले जाओ, फिर एक्चुअल मंदिर चालू होगा जिसमें हॉल होगा और फिर यहाँ पे भगवान की मूर्ति। ये गोपुरम नॉर्थ इंडिया में नहीं होता है, ठीक है। एक एक्स्ट्रा चीज़ अगर याद करना चाहते हो तो याद मत करो, बस सुन लो। नंदी यहाँ पे बाहर होते हैं साउथ इंडिया में, और नॉर्थ इंडिया में नंदी अंदर ही स्थापित होते हैं मंदिर के। अगर आपने कभी देखा हो, नॉर्थ इंडिया में नंदी अंदर होते हैं मंदिर के और यहाँ बाहर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? Gateway of the temple of the, हाँ तो गेटवे, ठीक है, तो गेटवे पूछा है ना, गेटवे मतलब गेट एकदम, और द्रविडियन स्टाइल में पूछा है, तो भाई मंडप तो गेटवे नहीं होता, पिलर्ड हॉल होता है, जो नगर में द्रविड़ में दोनों होता है। ये पुरम होगा, गोपुरम पूरा नहीं लिखा, सिर्फ पुरम लिख दिया तो पुरम कर देंगे हम सीधे, क्या दिक्कत है। अब ये देख लो आपका अयोध्या का राम मंदिर का है, ठीक है, ये किस शैली में बना होगा, क्योंकि नॉर्थ इंडिया का तो नॉर्थ इंडिया में बना होगा। ये मेन श्राइन है, देखो सबसीक्वेंट श्राइन्स बनी हुई हैं। ये मंडप है पूरा, पिलर्ड हॉल है, ये मंडप बोलते हैं इसको। यहाँ पे गोपुरम कहीं नहीं देखने को मिलेगा आपको। गोपुरम ये है, ये गोपुरम देख रहे हैं, ये जो है ना, ये ये है गोपुरम आपका, कि यहाँ से आपकी एंट्री हो रही है। देन ये मंडप होगा, देन अंदर गर्भगृह होगा। और यहाँ पे पता है साउथ इंडिया में यहाँ पानी यानी कि टैंक वैंक भी हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ नंदी जी दिख तो नहीं रहे, लेकिन नंदी जी बाहर ही स्थापित होते हैं यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। और गर्भगृह मतलब यहाँ पे जहाँ पे राम जी की मूर्ति रखी होगी, गर्भगृह सैंक्टम सेक्टोरम, ठीक है। Who among the following learned the technique of meditation and the teachings of the Upanishads from the Alara Kalama? निम्नलिखित में से किसने ध्यान की तकनीक और उपनिषदों की शिक्षाएं अलारा कलमा से सीखी थी? सारिपुत्र, महावीर जैन, शंभुदाविजया या फिर गौतम बुद्ध। तो हमें पता है कि अलरा कलमा, ठीक है, और उद्रक रामपुत्र, ठीक है, उद्रक रामपुत्र, ये क्या है? ये इनके गुरु हैं गौतम बुद्ध के। पहले अलरा कलमा, देन उद्रक रामपुत्र, इन दोनों इन दोनों लोग ये गौतम बुद्ध जी के गुरु हैं। गौतम बुद्ध जी की थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? 563 बीसी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। इनकी डेथ अगर हम बात करें तो 480 कहीं पे 483 बीसी है, तो 480 बीसी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था 480 बीसी में? ये कुशीनगरा, ठीक है, कुशीनारा या फिर कुशीनगर में हुआ था, यानी खुशी खुशी इन्होंने प्राण त्याग दिए। फिर उन्होंने, हमने ये सारी चीज़ें देखी थी कि जो उनके लाइफ के इवेंट थे उनको किस चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं और उनको बोलते क्या है। तो जो ग्रेट रिनाउंसिएशन, इन्होंने जो गृह त्याग किया, जिसको ग्रेट रिनाउंसिएशन बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण जो इन्होंने कितनी उम्र में किया? 29 की उम्र में किया था इन्होंने गृह त्याग किया था। इनके हॉर्स का नाम क्या था? घोड़े का नाम क्या था? घोड़े का नाम था कंठक। कहीं कहीं पे चन्ना दिया हुआ है, तो कहीं कहीं पे ये दिया हुआ है कि चन्ना जो है वो चैरियट का नाम है। चैरियट मतलब जो, चैरियट को क्या बोलेंगे हिंदी में? चैरियट मतलब वो जो नहीं, जिसमें घोड़ा वो होता है जिसमें कि राजा जी बैठे होते हैं, वो चैरियट बोलते हैं उसको, ठीक है। देन अगर हम बात करें तो रिनाउंसिएशन हो गया, बर्थ डेथ हो गई, रिनाउंसिएशन हो गया। अब क्या होगा, अब ज्ञान दिलवाएंगे उनको हम, यानी कि एनलाइटनमेंट। एनलाइटनमेंट को क्या बोलते हैं सर? एनलाइटनमेंट को बोलते हैं निर्वाण, ठीक है। निर्वाण हुआ था बोधि ट्री के नीचे, बोधि ट्री के नीचे, इसलिए इसको बोधि ट्री से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हॉर्स से रिप्रेजेंट करते हैं। एंड देन इन, इन्होंने अपना पहला सरमन यानी कि उपदेश दिया था, वो कहाँ पे दिया था? सारनाथ वाराणसी में दिया था। इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? व्हील से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको बोलते क्या हैं? इसको बोलते हैं धर्म चक्र प्रवर्तन, turning the wheel of law, धर्म चक्र प्रवर्तन यानी कि turning the wheel of law. ये मैं लिख चुका हूँ पहले, इसीलिए इतनी सुंदर हैंड राइटिंग में लिख रहा हूँ, ठीक है। और फिर अगर डेथ की बात करें तो इनकी डेथ को डेथ नहीं बोलते हैं, डेथ को बोलते हैं महापरिनिर्वाण। निर्वाण मतलब एनलाइटनमेंट और महापरिनिर्वाण मतलब डेथ, ठीक है, महापरिनिर्वाण। और इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? इसको रिप्रेजेंट करते हैं स्तूपा से, और सरमन को, उपदेश को व्हील से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। इनकी मम्मी का नाम क्या था? महामाया। पापा का नाम क्या था? पापा का नाम था Shuddhodana. According to the census 2011, which of the following percentage depicts the level of urbanization in India? 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिशत भारत में शहरीकरण के स्तर को दर्शाता है? तो 2011 सेंसस, जिसका थीम क्या था? आर सेंसस आर फ्यूचर। तो उसने अर्बन जो इंडिया की पॉपुलेशन है उसको प्रिडिक्ट किया था रफली 2001 में थी। एक्चुअली मुझे 31 और 33 में कन्फ्यूज़न हो गया, लेकिन मुझे इतना पता है कि 2001 में 27.7% थी और इंक्रीज हुआ था 3.3% का, यानी 31 होगा फिर, हाँ <laughs> ठीक है, तो 31.16 रफली परसेंट होगा। तो ध्यान रखना 2001 में इतना अर्बन पॉपुलेशन था और 3.3 परसेंटेज का इंक्रीज देखने को मिला था। और अगर हम एब्सोल्यूट नंबर में बात करेंगे सर, तो एब्सोल्यूट नंबर में ये पॉपुलेशन था 377 मिलियन, ठीक है, 377 मिलियन। अच्छा, रूरल में कितना था? रूरल का परसेंटेज अर्बन से काफ़ी ज़्यादा था 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग 68.8%, और शायद मैं आपको बता चुका हूँ। मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट अगर बात करेंगे तो तमिलनाडु होगा मोस्ट अर्बनाइज्ड की अगर हम बात करेंगे तो मोस्ट अर्बनाइज्ड, वैसे परसेंटेज के टर्म्स में तो गोवा है, ठीक है, तमिलनाडु हो जाएगा। और अगर मोस्ट रूरल अगर बात करेंगे तो ये आपका हरियाणा, जहाँ पे सबसे ज़्यादा गांव के लोग रहते हैं, ठीक, हरियाणा हो जाएगा। एंड हमने ये देखा था कि हमारा एनुअल ग्रोथ रेट कितना है पॉपुलेशन में, ठीक है, एनुअल ग्रोथ रेट ये हम देख चुके हैं कितना है एनुअल ग्रोथ रेट पॉपुलेशन का, डेकेडल ग्रोथ रेट पॉपुलेशन का, यानी दशकीय वृद्धि, यह वार्षिक वृद्धि और यह दशकीय वृद्धि। तो वार्षिक की अगर बात करें तो 1.64% थी और दशकीय की बात करें 17.7% थी। Moving on towards the next question, which of the following is an example of mini Ratna. तो इनमें से मिनी रत्न कौन सी कंपनी है, निम्नलिखित में मिनी रत्न का उदाहरण कौन सा है? तो हमें जितनी भी हमारी कंपनीज हैं उनको हम किस कैटेगरी में डिवाइड करते हैं? महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। तो महारत्न, मिनी रत्न और नवरत्न, तो ये भाई इंक्रीजिंग स्टेटस है, यानी जितना महारत्न है तो ज़्यादा पावरफुल कंपनी है एक तरह से, नवरत्न है तो थोड़ा कम, मिनी रत्न है तो थोड़ा सा कम, ठीक है। तो महारत्न की अगर बात करें टोटल तेरह हैं हमारी कंपनीज, नवरत्न टोटल चौदह, मिनी रत्न है टोटल चौहत्तर। इनमें से इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो लिमिटेड है ये आपकी महारत्न हो जाएगी, ये दोनों नवरत्न हो नवरत्न हो जाएंगी, और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया आपकी मिनी रत्न हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये अगर हम बात करें तो ये सब आ, मतलब कौन कैटेगराइज करता है, तो ministry of commerce and industry है, ये इनको कैटेगराइज करती है, ठीक है, ministry of commerce and industry. Moving on towards the next news and that is, और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हैं कौन अभी? पीयूष गोयल जी हैं हमारे। J A R Newlands founded the law of octaves in the year dash, यानी कि न्यूलैंड ने वर्ष डैश में ऑक्टेव्स के नियम की स्थापना की थी। उन्नीस सौ पैंसठ, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह, फिर अठारह सौ पैंसठ। <laughs> इतनी जल्दी तो नहीं करी थी, ठीक है। तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर, देख रहे हो, सिमिलर, ऑप्शन नंबर फोर इसका आंसर होगा। 1865 में इन्होंने फाउंड किया था, थ्योरी पब्लिश हुई थी 1866 में, ठीक है। हमने सब कुछ पढ़ा था कि डॉबरनायर ने पूरा पीरियडिक टेबल का डेवलपमेंट किस तरह से हुआ था। तो सबसे पहले डॉबरनायर ने अपना क्या दिया था, लॉ ऑफ ट्रायड्स दिया था, लॉ ऑफ ट्रायड, ट्रायड का सिद्धांत दिया था, जहां पे इन्होंने ये बोला था कि element A, element B, element C. तो एलिमेंट ए और अगर इनको इनके, इनके इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो एलिमेंट ए और एलिमेंट सी का जो एवरेज होगा एटॉमिक मास का, वही एटॉमिक मास इस बीच वाले एलिमेंट का होगा, जिसमें है लीना को आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। बात अगर करें लॉ ऑफ ट्रायड यानी हाइड्रोजन, लिथियम और सोडियम को आप कंपेयर कर सकते हैं। बात अगर करें हम यहाँ पे लॉ ऑफ ट्रायड तो हो गया, और ये कब दिया था, तो ध्यान रखना इसमें दो चीज़ें हैं, मतलब एक तरह फाउंड तो उन्होंने 1817 में किया था, लेकिन पब्लिश हुई थी ये थ्योरी 1829 में, तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन हो सकता है। इसके बाद न्यूलैंड ने लॉ ऑफ ऑक्टेव्स दिया था, जो कि बोलता है जिस तरह हमारी म्यूजिकल नोट्स होती हैं, सा रे गा मा पा दा नी, और उसके बाद फिर से सा आ जाता है ना, सा रे गा मा पा दा नी के बाद फिर से सा आ जाता है। उसी तरह उन्होंने ये बोला था कि अगर हम इंक्रीजिंग एटॉमिक मास में एलिमेंट्स को लगाएंगे तो जो इसकी प्रॉपर्टी होगी फर्स्ट वाले की, वो एट्थ वाले प्रॉपर्टी से रिजेंबल करेगी, सेम रहेगी, ये इन्होंने बोला था, ठीक है। ये डोरे मी का है, ये डोरे मा मतलब वहाँ पे होता है, मतलब, मतलब वेस्टर्न कंट्रीज़ में जैसे हम सारे गा मा करते हैं वो डोरे मी करते हैं, डोरे मी फा, ठीक है। चलो तो ये चीज़ हो गई। देन हमें पता है कि इन्होंने यानी हमारे जो मेंडलीव, क्वेश्चन तो नहीं देखा ना तुम लोगों ने अगला वाला, मेंडलीव, अपने दिमाग से इसको डिलीट कर दो अभी। मेंडलीव की अगर बात करें तो मेंडलीव 1869 में इन्होंने अपनी पीरियोडिक टेबल दी थी, और इन्होंने भी बोला था कि जो एलिमेंट की एटॉमिक जो प्रॉपर्टी होती है वो उसके एटॉमिक वेट पे डिपेंड करती है, एटॉमिक मास पे डिपेंड करती है, जिसको कि हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं एटॉमिक मास एटॉमिक वेट को, ध्यान रखना। लेकिन it was for the first time Henry Moseley, जिन जिनको father of modern periodic table बोलते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी का पिता, इन्होंने 1913 में पीरियोडिक टेबल दी थी, उन्होंने ये बोला था कि एलिमेंट की जो कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है वो उसके एटॉमिक मास नहीं, एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करती है। ये हेनरी मॉजले ने बोला था 1913। तो ये ईयर याद रखने, ईयर मैं इसीलिए बता रहा हूँ बिकॉज पूछे गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और मेंडलीव जी के यही डिफेक्ट थे। फिर उनसे पहले मेंडलीव जी ने मेन काम तो मेंडलीव जी ने ही किया था, बट इनका यही था कि इन्होंने हाइड्रोजन की फिक्स पोजीशन नहीं दे पाए थे मेंडलीव जी। और मेंडलीव जी ने क्या किया था, वो जो एटॉमिक मास पे बोला था कि बेस्ड होती है, लेकिन it is actually the atomic number पे जो किसी एलिमेंट की प्रॉपर्टी बेस्ड होती है। क्वेश्चन नंबर 15 थी, the dash was started in the Bengal in 1859। Dash की शुरुआत अठारह सौ उनसठ में बंगाल में हुई थी। संथाल, बिसोई या फिर इंडिगो या फिर पबना। देखो संथाल की अगर हम बात करें तो ये 1855 में हुआ था। संथाल एक कम्युनिटी है जिससे हमारी राष्ट्रपति महामहिम जो अभी मौजूदा समय में है द्रौपदी मुर्मू जी, वो बिलोंग करती हैं, जो हमारी पहली ट्राइबल जनजातीय राष्ट्रपति हैं, दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। पहली कौन थी बताइए जरा। और तो संथाल रेबेलियन को लीड किया था 1855 में सिद्धू और कन्हू, दो ब्रदर्स थे, सिद्धू और कन्हू, इन्होंने लीड किया था ये, ठीक है। बिसोई हमें पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इंडिगो हुआ था आपका ये थर्ड सही, सही आंसर हो जाएगा 1859 में बंगाल की नादिया डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। मेनली ये इंडिगो को लेके था, नील की खेती को लेके था, बिकॉज इंडिया की जो नेचुरल डाई थी वो जर्मन सिंथेटिक डाई के मुकाबले टिक नहीं पा रही थी। तो ब्रिटिशर्स जो है, क्योंकि ब्रिटिशर्स वहाँ एक्सपोर्ट करते थे ना उसको, यूरोप में बेचते थे, तो ज़बरदस्ती कर रहे थे। तो क्योंकि इसको बहुत अच्छी कवरेज मिली थी, एक तो हमारे जो एच सी मुखर्जी जी हैं, ठीक है, एच सी मुखर्जी जी जो हैं, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अपना द हिंदू पैट्रियट करके एक अखबार था उसमें इसको छापा था। और नील दर्पण करके एक आया था जिसको कि दीन बंधु मित्रा ने लिखा था। दीन बंधु मित्रा ने नील दर्पण करके एक प्ले ही पूरा लिख डाला था इस पे। और जो हमारे बंकिम चंद्र चैटर्जी हैं जिन्होंने आनंद मठ लिखी थी, उन्होंने भी इसमें इसका जिक्र किया था, ठीक है। बंकिम चंद्र चैटर्जी जिन्होंने हमारे देश का राष्ट्रीय गीत वन, वंदे मातरम लिखा, जिसको कि हमने कब अडॉप्ट किया हमारी संविधान सभा ने, 24 जनवरी 1950 को। बात अगर पबना रेबेलियन की कर लें तो पबना को जो है लीड किया था, पबना रेबेलियन को लीड किया था किसने, ईशान चंद्र रॉय ने। ईशान चंद्र रॉय ने इसको लीड किया था और इनको हम इसीलिए विद्रोही राजा के नाम से जानते हैं। उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं, लेकिन फिर भी चलो मैं लिख देता हूँ, विद्रोही राजा के नाम से जाना जाता है। एंड ये ली-, कब हुआ था, 1873, 1873 में हुआ था पबना वाला। Question number 16, under which provision of the Constitution of India it is the duty of citizens to safeguard the public property and abjure violence. Bharat के संविधान के किस प्रावधान के तहत सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना और हिंसा का त्याग करना नागरिकों का कर्तव्य है। अब वायलेंस की बात जब हम सुनते हैं तो किसकी याद आती है, गांधी जी की आती है। गांधी जी ने क्या बोला था, an eye for an eye will make the whole world blind.
खत्म। इसी तरह से तो याद किया था हम लोगों ने कि हमारी जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, मौलिक कर्तव्य हैं, जो कि अनुच्छेद नंबर इक्यावन का में, फिफ्टी वन ए में, जो कि पार्ट नंबर फोर ए में, भाग नंबर चार का में, जिनको कि सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशंस पे ऐड किया गया था 1976 में, जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ था उसके थ्रू इसको ऐड किया गया था, जिसको कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। उसी ने तो सारी ड्यूटीज़ ऐड करी थी। और सरदार स्वर्ण सिंह ने, ऐसा नहीं कि सरदार स्वर्ण सिंह ने जो बोली सारी डाल दी गई, सरदार स्वर्ण सिंह ने बोला टैक्स पे करना एक ड्यूटी होनी चाहिए। इंदिरा गांधी ने बोला नहीं, टैक्स पे करना नहीं ड्यूटी अभी, ठीक है। दूसरे इन्होंने बोला कि अगर कोई ड्यूटी अगर नहीं निभाएगा तो उसके खिलाफ जो है उसको सज़ा मिलेगी, वो भी नहीं माना गया। यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ इसीलिए हम बोलते हैं ये नॉन जस्टिसिएबल है, यानी कि आपको सज़ा नहीं मिलेगी इसको लेके अगर आप नहीं करोगे। लेकिन अगर इसको लेके कोई एक्ट बन गया, जो कि वर्मा कमेटी ने बोला था, जस्टिस वर्मा कमेटी ने, तो फिर सज़ा मिल सकती है आपको। जैसे कि ये इसको लेके एक flag code national honours act बना हुआ है, हमारा नेशनल ऑनर्स एक्ट बना हुआ है उन्नीस सौ इकहत्तर का, जिस जो ये बोलता है कि अगर तुमने फ्लैग की डिसरिस्पेक्ट करी, कॉन्स्टिट्यूशन मतलब एंथम की डिसरिस्पेक्ट करी फ्लैग और एंथम की, तुमको सज़ा मिलेगी, तो अब तुमको मिलेगी। और इसको हमने याद कर चुके हैं, ठीक है। अब उस पर मैं नहीं, ये चलो, चलो बता ही देता हूँ, यहाँ पर लिखा है तो ये हमारी 51 ए के तहत टोटल कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, 11 हैं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से बयालीस संशोधन से 10 जोड़ी गई थी। ग्यारहवीं वाली को किससे जोड़ा गया था, एटी सिक्स अमेंडमेंट ऑफ 2002 से जोड़ा गया था, 2002 वाली से, इसी से तो जोड़ा गया था। अब ये ए है, ये बी है, ये सी है, ए बी सी डी तो सभी को आती होगी, तो लिख लें जल्दी से, एफ जी एच इस तरह से। तो ए से एंथम हो जाएगा, बी से बापू या फिर भगत सिंह जिन्होंने बोला था, या फिर बापू और भगत सिंह के जो हमारे आइडियल्स हैं उन पे हमें चलना है। बापू मतलब गांधी जी और भगत सिंह के हमें नेशनल आइडियल्स पे चलना है। सी का मतलब क्या होता है, सी का मतलब रीजनिंग में तीन होता है, फिर उसकी अल्फाबेटिकल पोजीशन तीन होती है। तो तीन चीज़ें यहाँ पे, to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. D से क्या हो जाएगा, डी से हो जाएगा defend the country and render the national service. जब आपको आपके देश को ज़रूरत पड़े तो आप अपनी कंट्री को डिफेंड करो। ई का मतलब क्या होता है, ई का मतलब होता है इक्वालिटी होता है। इक्वालिटी मतलब कि हमें डिग्निटी ऑफ वुमेन को प्रिजर्व करके रखना। जब भी इक्वालिटी की बात करते हैं तो वुमेन तो ज़रूर आता है भाई, मेन तो क्या तेल लेना है, <laughs> ठीक है, कोई ऑफेंड नहीं होगा, मतलब मजाक के लिए है, ठीक है। तो ये डिग्निटी ऑफ वुमेन के लिए है। And to promote harmony and spirit of common brotherhood. जब ब्रदरहुड की हम बात करते हैं तो मतलब ब्रदरहुड मतलब पंच, पांचों लोग, पंचनामा ऐसे करके नहीं, पांच सब लोग साथ साथ हैं, तो मतलब ई साउंड्स लाइक पांच, ई मतलब अल्फाबेटिकल पोजीशन पांच होता है। एफ की अगर बात करें, एफ से फोर्ट होता है, फोर्ट, फोर्ट किला, किला, ठीक है। किला is what, Qila is heritage, हमारा भारत का हेरिटेज है वो, कंपोजिट कल्चर दिखाता है जो फोर्ट होता है। जी, जी किसको दिखाता है, ग्रीनरी को दिखाता है। ग्रीनरी मतलब, ग्रीनरी मतलब हमेशा एनवायरनमेंट, यानी हमें अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है। एच, एच से हो जाएगा ह्यूमनिज्म। आई, आई वाला बता दिया आपको, and eye for the eye will wake the whole world blind, blind, यानी कि अगर आप आँख किसी ने आपको दिखाई, आप भी उसको आँख दिखाओगे, पूरा जग अंधा हो जाएगा। मतलब कि आपने, आपसे कोई लड़ा, आप भी लड़ोगे तो फिर ऐसे तो सब कोई मर जाएगा। ये गांधी जी का मानना था।
बाकी यहाँ पे ये कौन सा है, ये जे है, जे से हमारे जड्डू यानी जडेजा, जडेजा जो है वो एक्सीलेंट है ऑल स्फीयर में, बैटिंग में भी, फील्डिंग में भी, बॉलिंग में भी, यानी to strive towards excellence in all spheres of individual and collective responsibility activity so that the nation constantly rises to higher levels of endeavours and achievement. और आखिरी बच गई के, यानी ग्यारहवीं वाली जो बात करता है किसकी, कि छः से चौदह साल तक के बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करो, ये सब गार्जियंस को ड्यूटी दी गई है, ठीक है। तो ये ड्यूटी सिर्फ और सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को दी गई है, फॉरेनर्स के लिए ड्यूटीज़ नहीं है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अब मैंने आपसे पहले ही बोला था कि ये पता होना चाहिए, जी आई इस तरह से पूछ लेता है और पूछ लिया उसने, तो जी से एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना, जी से ग्रीनरी, एच से ह्यूमनिज्म, जे से जडेजा, यानी कि to strive towards excellence in all spheres of individual and collective responsibility so that our nation strives towards excellence in all, मतलब जो भी हो आगे <laughs> ज़्यादा हो गया, तो constantly rises to higher levels of endeavours and achievement, ठीक है। The government of India has launched <laughs> The government of India has launched Startup India initiative in dash with the objective of supporting entrepreneurs, building a robust startup ecosystem in India. Bharat सरकार ने उद्यमियों को समर्थन देने, भारत में एक मजबूत स्टार्टअप परिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करने के उद्देश्य से डैश में स्टार्टअप इंडिया पहल की शुरुआत की 2018, 15, 16 या फिर 17। तो ये करा 2016 में, और किस दिन किया? 16 जनवरी को। क्यों दिन क्यों बता रहा हूँ मैं? क्योंकि 16 जनवरी को ही अभी पिछले से पिछले साल मोदी जी ने बोला कि स्टार्टअप डे या फिर स्टार्टअप दिवस हम मनाएंगे, स्टार्टअप दिवस मनाया जाएगा इस दिन 16 जनवरी को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और ये स्टार्टअप इंडिया जो स्कीम है वो ministry of commerce and industry के तहत आती है, ministry of commerce and industry, ठीक है। और ये DPIIT that is department of promotion and department of promotion and industry and internal trade, ये एक डिपार्टमेंट है ministry of commerce and industry के अंडर डिपार्टमेंट आता है, मिनिस्ट्रीज के अंडर में डिपार्टमेंट आते हैं, तो DPIIT जो है इसको वो करता है, ठीक है, स्टार्टअप इंडिया को। अब बाकी हम लोग ध्यान रखना भी इससे रिलेटेड मुझे एक करंट अफेयर याद आ रहा है, मैं आपको अभी आपको नहीं बता रहा हूँ, ये जब हम लोग का 28 जनवरी को क्लास है, ठीक है, लाइव क्लास जो पूरा करंट अफेयर जनवरी का देखेंगे संडे को, तो वहाँ पर देखेंगे। Now, which equations describe the reflection and transmission of uh, electromagnetic waves at an interface? Fresnel's equation, Maxwell equation, uh, Biot's equation या फिर Schrödinger equation? तो ये इसका सही आंसर होगा आपका option number first, Fresnel's equation, ठीक है। बाकी ये हमको जानने की जरूरत नहीं, फ्रेजनल, मैक्सवेल, बायोट, श्रोडिंगर मुझे पता है, क्योंकि ये हमारा एट्थ या नाइन्थ क्लास की साइंस से नहीं है। अब एक क्वेश्चन कोई आ जाएगा उसके लिए हम पूरी इलेवंथ या ट्वेल्थ की साइंस पढ़ने लगेंगे, it is not at all logical, ठीक है, तो इसको स्किप करेंगे। लेकिन इसका ये है मेन करने का उद्देश्य ये है कि अगर कोई क्वेश्चन रिपीट होता है तो हमें आना चाहिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, द लास्ट क्वेश्चन, नहीं सेकंड लास्ट होगा, एटीन के बाद नाइनटीन, ठीक है। Second last question is this, which from the following is a phylum of animals found in fresh water ponds, lakes and swamps, provides stay, uh, setae or parapodia for locomotion? Porifera, Platyhelminthes, Ctenophora या फिर Annelida। कौन होता है जो लेक्स और स्वैम्प में जो है फाइलम वन वन ठीक है। सीटर, अच्छा ये लोकोमोशन के लिए इसमें ये लगे होते हैं, that is your Annelida, option number fourth. इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। अर्थवॉर्म जैसे जो होता है हमारा वो एनालिडा बिलोंग करता है, अर्थ वॉर्म यानी केचुआ। तो डिफरेंट फाइलम होते हैं। पॉरीफेरा की अगर ध्यान रखना, पॉरीफेरा में पॉरीफेरा जब भी आ जाए इसका मतलब स्पोर्ट्स, इसमें छेद होंगे जिनको स्पॉन्जेस के नाम से जानते हैं, और ये छेद या फिर स्पॉन्जेस जो हैं मतलब जुड़ जुड़ के जुड़ जुड़ के पूरा वाटर कैनाल सिस्टम डेवलप कर लेते हैं यहाँ पे। तो कोई भी चीज़ इनके अंदर निकलती है जाती है तो वाटर कैनाल सिस्टम से ही जाती है वो, ठीक है। प्लेटी एलमिन्थिस एक फाइलम है, याद इसमें पता है क्या पूछेगा, ये फ्लैट बॉडी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी कि चपटी बॉडी होती है। याद कैसे रखेंगे, प्लैट प्लैट फ्लैट, लेटी हुई बॉडी है, लेटी हुई बॉडी है यानी फ्लैट बॉडी है। टीनोफोरा अगर बात करूं तो टीनोफोरा जो हम पोको सिटी करके ट्रिक पढ़ते हैं उसमें आता ही है। पो से होता है पोरीफेरा जो अभी पढ़े थे, जिनकी बॉडी में पोर्स होते हैं, स्पॉन्जेस होते हैं। सीओ से है सीलेंट्रेट्स, सीलेंट्रेट्स जो कि एक फाइलम है, एंड टी से सिटी से है टीनोफोरा। ये जो होते हैं हमारे तीनों मिलके क्या होते हैं, ये तीनों होते हैं डिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। और जितने अब इसको छोड़ के कोई भी कभी आपसे पूछ ले कि कौन सा डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक, तो ये पोको सिटी ही डिप्लोब्लास्टिक है, बाकी सब ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब इसमें दो स्किन लेयर्स होती हैं। वो दो स्किन लेयर्स कौन सी होती हैं, एक तो अंदर वाली एंडोडर्म, एंडोडर्म और एक बाहर वाली एक्टोडर्म, एक्टोडर्म। और जो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं उनमें एक थर्ड लेयर बीच में, बीच वाली लेयर होती है, उसको बोलते हैं mesoderm. Clear? And the last question for the day is, the vision of inclusive growth was emphasized in which of the following five year plans in India? Bharat में निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में समावेशी विकास की दृष्टि पर जोर दिया गया? एट्थ, नाइन्थ, टेंथ या फिर इलेवेंथ? इंक्लूसिव ग्रोथ ये दिया गया टेंथ पे। इलेवेंथ का पता है क्या था? इसका था इंक्लूसिव, सब इंक्लूसिव का मतलब है सबको साथ लेके चलना है। इलेवेंथ में था faster and inclusive growth, eleventh में था फास्टर एंड इंक्लूसिव ग्रोथ, ठीक है। और ट्वेल्थ में क्या था? ट्वेल्थ में था faster sustainable and inclusive growth, यानी अग-, हर एक अगले वाले फाइव ईयर प्लान में एक नया शब्द जोड़ रहा था। इंक्लूसिव पहले से था टेंथ में, इलेवेंथ में फास्टर जोड़ गया, फास्टर भी था, इंक्लूसिव भी था, ट्वेल्थ में सस्टेनेबल जोड़ दिया, ठीक। टेंथ की अगर बात करें कि इसका टाइम पीरियड क्या था, तो ट्वेल्थ का क्या था जो कभी कंप्लीट हो ही नहीं पाया, 2012 से 2017 तक होना था, लेकिन 2014 में सरकार चेंज हुई और 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग सेटअप कर दिया प्लानिंग कमीशन की जगह में। प्लानिंग कमीशन वो बॉडी थी जो फाइव ईयर प्लान को इंप्लीमेंट करती थी। और प्लानिंग कमीशन की अगर बात करें तो ये कब सेटअप हुआ था, ये दो हज़ार, ये दो हज़ार बोल रहा हूँ, 1950 में सेटअप हुआ था, 1950 में, ठीक है। 1 जनवरी 2015 को सेटअप हुआ था नीति आयोग। ये भी क्वेश्चन अभी रिसेंटली पूछा गया था। इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है 2012 में ये शुरू हुआ तो 2012 में पिछला वाला खत्म हुआ होगा, इलेवेंथ वाला शुरू कब हुआ होगा, 2007 में।
ये कब शुरू हुआ होगा दसवां वाला? 2002 में, 2002 से 2005, सॉरी 2007 तक, ठीक। और नाइन एट्थ वाला ध्यान रखना, एट्थ वाला, एट्थ वाला था आपका 1992 से शुरू होकर 97 तक गया था। और एट्थ फाइव ईयर प्लान में इंडिकेटिव प्लानिंग कभी पूछ ले कि किस वाले फाइव ईयर प्लान में पूछा है 2022 के सीजीएल में, ठीक है, देख लेना आप जाके 2022 के सीजीएल में कि इंडिकेटिव प्लानिंग किस में करी गई थी, किस फाइव ईयर प्लान में। तो ये एट्थ फाइव ईयर प्लान में करी गई थी। क्यों करी गई थी? क्योंकि 1992 से पहले कोई फाइव ईयर प्लान नहीं आया था दो साल तक। 1991 और 92 में आए थे एनुअल प्लान, कोई फाइव ईयर प्लान नहीं आया था। क्यों? क्योंकि हमें पता है 1991 को हमारे एल लग गए थे, एल लग गए थे इन द इकोनॉमिक सेंस कि हमें जाना पड़ा था आईएमएफ के पास, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास, और इट वाज द ओनली, मतलब अभी तक कभी नहीं हुआ कि हमें आईएमएफ के पास जाना पड़ा हो सिवाय 1991। तो जब हमने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाए उस समय हमारे प्राइम मिनिस्टर पीवी नरसिम्हा राव जी थे और मनमोहन सिंह फाइनेंस मिनिस्टर थे। तो मनमोहन सिंह के बारे में आप कुछ भी सोचें, ठीक है, कि बोलते नहीं ये वो, लेकिन आपको ये मानना पड़ेगा, माने आप ना माने, लेकिन ये रियलिटी है कि 1991 में इन्होंने जो एलपीजी रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, इनकी वजह से हमारी देश की आर्थिक स्थिति सही हुई, ठीक है। वो पॉलिटिकली कैसे हैं, किस पार्टी से हैं, उसको थोड़ा सा आपको साइड में रख देना चाहिए, ठीक है। अब जैसे मैंने एनवायरनमेंट इकोलॉजी लेक्चर में एक वो कोरल्स वाली बात बता दी, जिसमें मैंने थोड़ा सा ये बोल दिया कि बीजेपी के एक सांसद थे, उन्होंने इस चीज़ को प्रूव किया कि किस तरह से यहाँ पे वो था, भाई जी एक लोग ऑफेंड हो गए कि मतलब भक्त हैं सर आप तो। <laughs> अब यहाँ पे मनमोहन सिंह के बारे में बोल दिया तो हो सकता है कुछ अब कांग्रेस वो बीजेपी वाले आके मुझे वो कांग्रेस का बोलें, तो आप बोलते हैं उससे मुझे वो फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जो रियलिटी है वो तो मेरा बताना आपका फ़र्ज़ है, क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में सर पूछा जाएगा। ये तो चलो ठीक है नहीं पूछा जाएगा ये, लेकिन ये पूछा गया है कि एलपीजी जब रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस हुए थे तो प्राइम मिनिस्टर कौन था, फाइनेंस मिनिस्टर कौन था। तो 1991 जिसको हम ईयर ऑफ इकोनॉमिक डिवाइड भी बोलते हैं इंडिया में, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, year of economic divide in India, ठीक है। एंड थैंक यू. आज का लेक्चर हमारा होता है ख़त्म। इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना है आपको तो Parmar SSC के टेलीग्राम से कर सकते हैं, जहाँ पे डेली क्विजेस भी होती हैं। और अगर आपको इसके नोट्स डाउनलोड करने हैं, हैंड रिटन नोट्स, तो वो आप परमार अकेडमी ऐप पे कोर्सेज सेक्शन में जाके पीडीएफ कोर्स पार्ट 3 करके आएगा, वहाँ पे पीडीएफ कोर्स पार्ट 3 में आप जाके नोट्स में इंग्लिश हिंदी दोनों में है, अलग अलग, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, सब्सक्रिप्शन बेसिस पे अवेलेबल है। बाकी एप्लीकेशन पे ही परमार अकेडमी ऐप पे आपको एक फीचर दिख जाएगा, नया फीचर मैंने ऐड करवाया, लाइव क्विज का फीचर। वहाँ पे आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे अभी सीएचएसएल मेंस का पेपर हुआ था तो उसकी जीके के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे डल गए हैं, आराम से बढ़िया अटेम्प्ट करो और देखो अपने प्रोग्रेस को ट्रैक करते रहो, ठीक है। और बाकी यार ऐप में रिव्यू वगैरह भी दे दिया करो, प्ले स्टोर पर है। <laughs> चलो भाई, थैंक यू सभी को, मिलते हैं अगले लेक्चर में, धन्यवाद।